हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है मोहम्मद अनस और आप मुझे देख रहे हैं Digi Classes प्लेटफॉर्म पर या Digi Classes के यूट्यूब चैनल पर। अगर आपको हमारे प्लेटफॉर्म के बारे में नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि हमारा जो एप्लीकेशन है, जो Digi Classes का प्लेटफॉर्म है एप्लीकेशन की फॉर्म में, वो प्ले स्टोर प्ले स्टोर पर अवेलेबल है और आप उसको जाइए और इंस्टॉल कीजिए। क्यों इंस्टॉल कीजिए? क्योंकि आपको इलेवेंथ क्लास की अगर तैयारी करनी है, सिक्स क्लास की अगर तैयारी करनी है, नाइन्थ क्लास की अगर तैयारी करनी है आपको या फिर आपके किसी भाई बंधु को, तो आप उन्हें हमारा प्लेटफॉर्म ज्वाइन कराएं और ये बहुत ही अफोर्डेबल है। कितना अफोर्डेबल है वो सारी बातें हम करेंगे, आप Digi Classes के बारे में जान सकते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में खास तौर से हम Previous year question solve करेंगे 2021-22 के, जो Aligarh Muslim University का जो इलेवेंथ का एंट्रेंस हुआ था उसमें जो आए थे, ठीक है। तो खास तौर से क्योंकि मेरा नाम जो है मोहम्मद अनस है, मैं आपको बता चुका, और मैं यहाँ पे डील करता हूँ बायोलॉजी, मैं बायोलॉजी पढ़ाता हूँ Digi Classes प्लेटफॉर्म पर, तो मैं आज आपसे बायोलॉजी के क्वेश्चन ही डिस्कस करूंगा। तो हम क्वेश्चंस देखेंगे जितने आए जो भी आए, और उसके जो ऑप्शंस हैं उससे रिगार्डिंग क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट हैं हम वो चीज देखेंगे आज की वीडियो में। और हम ये देखेंगे कि जो क्वेश्चन है उसका जो जवाब है तो उसका जवाब क्यों है, ठीक है। तो हम थोड़ा सा सॉल्यूशन को भी एनालाइज करेंगे और उसके बारे में पढ़ेंगे और जवाब देखेंगे कि आखिर है क्या, किस तरह के सवाल जो हैं वो पूछे जा रहे हैं, उस उसके रिगार्डिंग हमारा आज का डिस्कशन होगा, ठीक है। तो चलिए, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारा जो यूट्यूब चैनल है Digi Classes का उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना ना भूलें। हमारे डेमो लेक्चर्स, हमारे वीडियोस जो हैं वहां पर पड़े हुए हैं, जिससे कि आप देख सकें कि टीचर्स यहां पर किस तरह से कैसे कैसे पढ़ा रहे हैं, ठीक है। फीस क्या है वो बात मैं थोड़ी बाद में करूंगा, अभी पहले आप देखते रहिए, ठीक है। चलिए, तो आज का जो हमारा पेपर हम सॉल्व कर रहे हैं वो इक्कीस बाईस का है, ठीक है। दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस में जो क्वेश्चंस आए थे। तो चलिए सबसे पहले सवाल पर अगर हम चलें तो क्वेश्चन नंबर 85 था ये क्वेश्चन पेपर में, ठीक है। ये क्या कहता है हमसे कि light dependent stages in photosynthesis can not be can not be carried out without. पहले आपको I hope कि ये पता है कि फोटोसिंथेसिस क्या है, अगर नहीं पता तो सुनिए। फोटोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिस प्रोसेस के थ्रू प्लांट अपना खाना जो है खुद से अपनी ही बॉडी में यानी कि लीफ के अंदर तैयार करता है, ठीक है, समझ में आई। With the help of sunlight, with the help of carbon dioxide, with the help of water in presence of chlorophyll, जो कि प्लांट के अंदर लीफ के अंदर ही प्रेजेंट होता है क्लोरोप्लास्ट में। और क्या बनता है? ग्लूकोज बनता है, यानी कि शुगर बनती है, या यूं कहें कार्बोहाइड्रेट बनता है। और क्या बनता है? और ऑक्सीजन गैस जो है वो इवॉल्व होती है, बाहर निकलती है। प्लांट जो इवॉल्व करता है बाहर निकालता है ऑक्सीजन गैस, ठीक है, और एनर्जी मिलती है प्लांट को, जाहिर सी बात है, सही है। अब इस सवाल पे आइए। सवाल कह रहा है हमसे कि light dependent stages in photosynthesis can not be carried out without, मतलब कि जो फोटोसिंथेसिस की वो स्टेज है, क्योंकि देखिए फोटोसिंथेसिस अच्छा खासा लंबा चौड़ा प्रोसेस है, इसके लिए आपको हमारा जो लेक्चर होगा आप ज्वाइन करिए हमें, हम आपको बहुत डिटेल में बताएंगे। अभी क्योंकि ये हम PYQs डिस्कस कर रहे हैं तो इतना ज्यादा डिटेल में हम नहीं जा सकते, बस हम हल्का सा छू के वापस आएंगे, जिससे कि आपको आइडिया हो जाए कि हमें क्या पढ़ना है और आगे इस सवाल को या इस तरह के सवाल को डील करने के लिए हमें कितना थोड़ा डीप पढ़ना है या नहीं पढ़ना, ठीक है। तो जो लाइट डिपेंडेंट स्टेजेस हैं फोटोसिंथेसिस की, वो इनमें से किसके बिना नहीं हो सकती, यानी कि लाइट डिपेंडेंट स्टेजेस के लिए ये जो चार ऑप्शन है, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और हाइड्रोजन, क्या जरूरी है, ठीक है, can not be carried out without. तो अगर हम बिल्कुल जवाब की बात करें तो can not be carried out without water, इसका जवाब है वाटर, क्योंकि देखिए ऑक्सीजन तो इवॉल्व करता है, वो प्रोडक्ट होता है, तो ऑक्सीजन तो हो नहीं सकता, हाइड्रोजन भी नहीं है, तो बच्चे या तो इसका कार्बन डाइऑक्साइड, जिन्होंने थोड़ा बहुत फोटोसिंथेसिस के बारे में पढ़ रखा है, तो वो या तो कार्बन डाइऑक्साइड लगाएंगे आंसर या वाटर लगाएंगे, बट कार्बन डाइऑक्साइड अगर आप लगाएंगे तो गलती करेंगे, ठीक है, क्यों गलती करेंगे मैं अभी आपको बताऊंगा, बट इसका आंसर है वाटर, ठीक है, इसका आंसर क्या है, वाटर। अब हम ये देखते हैं कि इसका आंसर वाटर हमने कह तो दिया, लेकिन क्यों है इसका आंसर वाटर, तो आप ये देखिए <clears throat> जो कि आपको सामने नजर आ रहा है, थोड़ा फोटोसिंथेसिस की इंफॉर्मेशन है। इसकी अगर मैं इक्वेशन की बात करूं तो देखिए carbon dioxide plus water in presence of sunlight and chlorophyll, ठीक है, क्लोरोफिल क्या बनता है, शुगर बनती है, यानी कि क्या बना, ग्लूकोज बना, और क्या निकली, ऑक्सीजन गैस निकली, और हमारे पास एनर्जी आई, ठीक है। ये एक सिंपल सी इक्वेशन है कार्बन डाइऑक्साइड की। अब ये सब कैसे हो रहा है, कहां हो रहा है, आप ये देखिए, थोड़ा सा इस डायग्राम को हम देखते हैं। वाटर और मिनरल्स जो हैं वो रूट के थ्रू जा रहे हैं प्लांट में, ठीक है, हमें पता है। सनलाइट हमारी आ रही है, प्लांट पर पड़ रही है। कार्बन डाइऑक्साइड जो हम इवॉल्व कर रहे हैं, जो हम छोड़ रहे हैं, हम छोड़ रहे हैं ना कार्बन डाइऑक्साइड, प्लस एटमॉस्फेयर में भी मौजूद है, तो वो एटमॉस्फेयर में मौजूद है यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, हर जगह। तो ये प्लांट जो है इनटेक कर रहा है, इसका देखिए CO2 चाहिए ना, प्लांट जो है वो इनटेक कर रहा है, किस कहां से किसके थ्रू कर रहा है, जो यहाँ पर हमारे स्टोमेटा प्रेजेंट है, स्टोमेटा जो छोटी सी ओपनिंग होती है जो लीफ में प्रेजेंट होते हैं स्टोमेटा, उसके थ्रू क्या होता है, गैसियस एक्सचेंज होता है। जो CO2 कहां कैस किस तरह किस माध्यम से अंदर जा रही है प्लांट के, तो वो स्टोमेटा के थ्रू जा रही है, ठीक है। अब जब जा रही है, हमारा सनलाइट है, CO2 plant के अंदर पहुंच गई, हमने पानी डाल दिया, तो देखो CO2 plant के अंदर पहुंच गई, पानी हमने डाल दिया, सनलाइट है और क्लोरोफिल तो मौजूद है किसके अंदर, पत्तियों के अंदर, जो लीव्स हैं उसके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट है, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट जो ऑर्गेनेल है सेल का, वहां पर क्लोरोफिल होता है। और क्लोरोफिल, ये सवाल भी कई बार आया है कि कौन सा ऐसा कंपोनेंट है या कौन सी ऐसी चीज है फोटोसिंथेसिस की जो बाहर से हमें नहीं देनी पड़ती, जो ऑलरेडी प्लांट के अंदर मौजूद रहती है, तो उसका जवाब क्या है, उसका जवाब है chlorophyll. Chlorophyll is necessary for photosynthesis but it is present in the plant, ठीक है, in the leaf of the plant. और बाहर से हम क्या देना भाई, बाहर से हम पानी डाल रहे हैं, बाहर से हम जो एटमॉस्फेयर से गैस ले रहा है CO2 वो ले रहा है, ठीक है। चलिए <clears throat> तो अब क्या बना, देखो हमने क्या क्या चीजें दे दी। अब क्या बना, शुगर बनी हमारी। शुगर क्या है, जो ग्लूकोज है, C six H twelve O six glucose है, और ऑक्सीजन गैस इवॉल्व हुई, ठीक है, जो ऑक्सीजन है जो एटमॉस्फेयर के अंदर जा रही है ऑक्सीजन, वो गैस इवॉल्व हुई। अब ये हो कहां पे रहा है सब कुछ, अगर हम बात करें तो देखिए प्लांट सेल है, ठीक है, प्लांट सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट है। क्लोरोप्लास्ट क्या है, एक सेल का ऑर्गेनेल है, यानी एक इधर टाइप ऑफ प्लास्टिड, सही है। अगर आप सेल चैप्टर पढ़ेंगे, पढ़े होंगे, अगर आप मेरे स्टूडेंट हैं, अगर आप देख रहे हैं, अगर आप ऑलरेडी ज्वाइन हैं Digi Classes पर, तो मैंने आपको ये वाली बात बता रखी है कि क्लोरोप्लास्ट क्या है और इसका क्या काम है और कैसे कैसे होता है, ठीक है। चलिए, हाँ, तो देखिए ये रही लाइट, एक छोटा सा एक बहुत सिंपल सा डायग्राम है। लाइट की प्रेजेंस है, लाइट की प्रेजेंस में जो वाटर है, ठीक है, ये, ये देख रहे हैं आप वाटर, तो वाटर का क्या होता है, फोटोलिसिस, मतलब कि पानी जो है वो टूटता है। वाटर का क्या है फॉर्मूला, एच टू ओ, सही है। पानी जो है वो टूटता है, ऑक्सीजन को इसने निकाल दिया, देखिए ऑक्सीजन आपकी इवॉल्व हो गई, ऑक्सीजन निकल गया। अब ये कहां पे हो रहा है, ये हो रहा है थाइलाकॉइड में, यानी कि स्ट्रोमा और ग्रेना। ये डिटेल में, डिटेल में लेक्चर में आपको पता चल जाएगा क्या होता है स्ट्रोमा, क्या होता है ग्रेना। बेसिकली थाइलाकॉइड, ये जो स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहे हैं ना, these are thylakoids, ठीक है। इसके अंदर होता है मेनली फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस जो हमारा चल रहा है, सही है। तो वाटर जो है यहां पर आया और यहां से ऑक्सीजन, ऑक्सीजन में और हाइड्रोजन में टूट गया, सही है। ऑक्सीजन अलग, हाइड्रोजन अलग। फोटोलिसिस कहते हैं इस प्रोसेस को, क्या कहते हैं, फोटोलिसिस। ये कहां, ये कब हुआ, जब लाइट मौजूद थी। तो हमारा क्या था, जो हमारा आंसर था वो वाटर था। वो क्यों था, वो इसीलिए था ना कि भाई जो लाइट डिपेंडेंट स्टेज है, यानी ये वाली जो स्टेज है ना, कौन सी स्टेज, फोटोलिसिस। जो फोटोलिसिस, फोटोलिसिस का मतलब क्या होता है, वाटर का स्प्लिट होना, टूटना, ठीक है। ये लाइट डिपेंडेंट स्टेज है, सही है, लाइट डिपेंडेंट स्टेज है, इसमें वाटर जो है वो टूटता है। अब ये जो वाटर टूटा हमारा, तो पानी जो ऑक्सीजन निकल गई, ठीक है। अब हाइड्रोजन इधर या इधर गया आपका मामला। अब CO2 जो हमारी आई यहाँ पर, ये आपको समझ गए कि वाटर डिपेंडेंट स्टेज क्या है, बट CO2 का क्या होगा, ये कहाँ पे यूज हो रही है, ये अगर मैं आपको बिल्कुल जनरल तौर पे बताऊं तो ये केल्विन साइकिल के अंदर यूज हो रही है, ठीक है। अब अल्टीमेटली जो CO2, अगर बिल्कुल और जनरल में ऐसा करूं तो CO2 जो का इस्तेमाल कहाँ हो रहा है, वो शुगर को बनाने में, जो हम ग्लूकोज है ना हमारा, तो ग्लूकोज के फॉर्मेशन में यहाँ पे हम खास तौर से CO2 का इस्तेमाल कर रहे हैं, प्लस इधर जो हमारा हाइड्रोजन गया था उसका इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। तो ये बेसिक सी बात है और ये सवाल जो है अपने आप में बहुत शानदार चीज है। अगर आपको फोटोसिंथेसिस बहुत अच्छे से किसी टीचर ने अगर आपको पढ़ाया है, अगर कोई बच्चा है जो इसे अटेम्प्ट कर रहा है और किसी ने जनरली अगर पढ़ाया है ना, तो वो बस यही बताते हैं, क्वेश्चन बता देते हैं थोड़ा सा, लेकिन इतना डिटेल्ड सवाल जो है और इतना हल्का सा ट्विस्टेड सवाल कम ही देखने को मिलता है, बट यहाँ पे है। तो जब है तो हमें इसी हिसाब से पढ़ना है कि इस तरह के सवाल भी हम सॉल्व कर सकें, ठीक है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वो सब हम हैं, इसीलिए हम तो आपको सारी की सारी जो तैयारी है आपकी वो अच्छे से करा सकें। तो इसका आंसर क्या है बच्चों, इसका आंसर है वाटर, ठीक है। Light dependent stages in photosynthesis can not be carried out without, तो अगर वाटर नहीं होगा, लाइट होगी बट वाटर ही नहीं है तो फोटोसिंथेसिस नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि, क्योंकि आपका जो है पानी जो है जब होगा नहीं तो टूटेगा नहीं, टूटेगा नहीं तो ऑक्सीजन कैसे निकलेगी, अब ऑक्सीजन निकलेगी तो आपका जो H plus है वहां पर जो हमारा हाइड्रोजन है तो वो जाएगा नहीं उधर की तरफ, केल्विन साइकिल की तरफ। जब जाएगा नहीं तो केल्विन साइकिल शुरू नहीं होगी, CO2 का इस्तेमाल नहीं होगा और ग्लूकोज बनेगा नहीं। अब ये बहुत सारी जो चीजें मैंने आपको बताई, I know कि आपके दिमाग से ऊपर से चली गई, अगर गई हैं तो, अगर समझ में आ गई तो बहुत बढ़िया बात है, यानी आपने पढ़ रखा है, अगर नहीं आई तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। डिटेल में स्टेप बाय स्टेप हमारा जो डेमो जो, अ, क्या कहते हैं, हमारा जो Digi Classes पर जो पढ़ा हुआ है, हमारे जो क्लासेस चल रही हैं, आप अगर ज्वाइन करेंगे तो उसमें आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप मिल जाएगी, ठीक है। अभी हम क्योंकि सॉल्व कर रहे हैं पेपर तो हम सिर्फ आपके साथ आंसर डील करेंगे।
चलिए अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ये आसान सा है, कोई बहुत बड़ा नहीं है और ये नाइन टेंथ में ही आ जाता है। In reflex action, I hope कि आपको ये पता है कि व्हाट इज रिफ्लेक्स एक्शन। भाई रिफ्लेक्स एक्शन एक वो एक्शन है जो बिल्कुल सडन होता है, हम इसमें सोच समझ सोचते समझते नहीं है। हमारी बॉडी जो एक मैकेनिज्म शुरू करती है, ठीक है, अ, किसी भी आफत से बचने के लिए, जैसे मान लीजिए कोई गर्म पानी का कोई कुछ रखा है, कोई बर्तन, बहुत ज्यादा गर्म चीज है, अगर मेरा हाथ उससे छुल गया तो मैं फौरन अपना हाथ हटा लूंगा, ठीक है, फौरन मैं अपना हाथ हटा लूंगा। तो क्या मैंने उसके लिए सोचा, अरे भाई मेरा हाथ छुल गया, अब मेरा हाथ जल जाएगा तो मुझे हाथ हटा लेना चाहिए, क्या मैं ऐसा करता हूँ? बिल्कुल नहीं करता, मैं फौरन के फौरन अपना हाथ हटा लेता हूँ। तो ये जो पूरा का पूरा प्रोसेस हुआ, ये जो एक्शन मैंने किया, this action is called reflex action, ठीक है। तो in reflex action the reflex arc, अब रिफ्लेक्स आर्क क्या है, वो पूरा का पूरा रास्ता जिसके थ्रू जो मैसेज जो पहुंचा, ठीक है, इज फॉर्म्ड बाय, तो रिफ्लेक्स आर्क जो है वो किस तरह से फॉर्म होता है। देखो हमें ये वाली बात पता है कि ब्रेन जो है रिफ्लेक्स एक्शन में शामिल नहीं होता, तो ये वाले दोनों हमारे जो यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं ये तो खत्म हो गए कि ब्रेन शामिल नहीं होता। हमें ये पता है स्पाइनल कॉर्ड शामिल होती है, रिसेप्टर होता है, मसल होती है, ठीक है। बट इन्होंने क्या पूछा, सीक्वेंस में पूछा है, पहले क्या होगा फिर क्या और फिर क्या, ठीक है। तो देखिए रिसेप्टर जो कि आपको समझ में आ रही है कोई चीज, रिसेप्टर क्या है क्या नहीं है, अगर नहीं आ रही समझ में तो ये देखिए आप थोड़ा सा इसे देखें, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये पूरा का पूरा रास्ता, this is called reflex arc, ठीक है। तो the reflex arc is a simple nervous pathway, pathway का मतलब रास्ता, and consist of the sensory receptor. देखिए ये गर्म बर्तन है तो यहाँ पे आपकी स्किन में क्या है, रिसेप्टर्स हैं जो हीट को, पेन को रिसेप्ट करेंगे, इसको सेंस करेंगे, तो इसे हम क्या कहेंगे, बेसिकली सेंसरी रिसेप्टर। अब ये किससे कनेक्टेड है, आपका सेंसरी न्यूरॉन से। आई होप कि आपको पता है जो नर्वस सिस्टम का जो, जो हमारा पूरा नर्वस सिस्टम है, ठीक है, वो किससे बना हुआ है, उसकी बेसिक यूनिट क्या है, न्यूरॉन्स, ठीक है। तो न्यूरॉन्स, तो सेंसरी न्यूरॉन ये रहा हमारे सेंसरी न्यूरॉन, ये इस इंफॉर्मेशन को ले जाएगा कि हाँ भाई ये चीज जो है ऐसी चीज है जो नुकसान पहुंचा सकती है। सेंसरी न्यूरॉन ले गया मैसेज को, ठीक है। अब यहाँ पे ये कहाँ पे लाया, स्पाइनल कॉर्ड तक लाया। कहाँ तक लाया, स्पाइनल कॉर्ड तक। ये बीच में क्या है, रिले न्यूरॉन, इसे हम क्या कहते हैं, this is called relay neuron. इसका काम क्या है कि ये सेंसरी न्यूरॉन से इंफॉर्मेशन लेगा, स्पाइनल कॉर्ड को दे देगा। ये रही आपकी स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। अब स्पाइनल कॉर्ड को जब दे दी इसने इंफॉर्मेशन, तो अब स्पाइनल कॉर्ड से वो आएगा, रिसीव करेगा मैसेज, रिले न्यूरॉन ही करेगा। स्पाइनल कॉर्ड से इंफॉर्मेशन लेगा और दे देगा किसको, ये देखिए किसको दे देगा ये, मोटर न्यूरॉन को। किसे देगा, मोटर न्यूरॉन को। और मोटर न्यूरॉन जो है वो कहां पहुंचाएगा, इफेक्टर पे, जो भी रिस्पॉन्स होगा उसे पहुंचाएगा इफेक्टर पे, जो कि खासतौर से मोस्टली मसल होती है। जैसे कि अब एक बात मानिए, जैसे ये है, ठीक है, ये एक चार्जर है, तो मान लीजिए ये बहुत गर्म है, सही है, अगर मेरा हाथ इसे छुला तो मैं हाथ अपना फौरन हटाऊंगा, तो देखिए मैंने अपना हाथ हटा दिया, तो यहां से ये क्या है, रिसेप्टर हो गया। अब सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू पहुंचा मैसेज, स्पाइनल कॉर्ड तक पहुंचा, रिले न्यूरॉन रिले न्यूरॉन के थ्रू स्पाइनल कॉर्ड तक पहुंच गया, फिर स्पाइनल कॉर्ड ने रिले न्यूरॉन को बताया और रिले न्यूरॉन ने दे दिया किसको, मोटर न्यूरॉन को, ठीक है। तो मोटर न्यूरॉन से मैसेज आया और मेरा जो ये वाला जो पोर्शन है, यहाँ पे जो मसल है, क्योंकि मैंने मूवमेंट क्या किया, मैं मूवमेंट मैंने ये किया, यानी कि मैंने जो यहाँ भी वाला जो जॉइंट है मैंने इसको मूव किया ना, मैंने इस वाली स्किन को तो कुछ नहीं किया, इसको मैं मूव करूंगा तो अल्टीमेटली मेरा हाथ हट जाएगा यहाँ से। तो ये जो मसल्स हैं यहाँ पे, ये क्या है, इफेक्टर। तो रिसेप्टर और इफेक्टर अलग अलग हो सकता है।
ठीक है, ऐसा नहीं है। जैसे मान लीजिए मेरी उंगली अगर मैं हटाऊंगा तो फिर क्या करूंगा, मैं ऐसे हटाऊंगा ना, यानी मेरा जो ये वाला जॉइंट है, तो इफेक्टर ये हुआ, रिसेप्टर ये है, इफेक्टर ये हुआ। तो ये बात आपको आई होप समझ में आ गई हो, ठीक है। तो ये अल्टीमेटली मसल ही होता है अक्सर। तो अब यहां पर हमारा ऑप्शन वो देखिए क्या दे रखा है ऑप्शन कि सबसे पहले तो रिसेप्टर, जो स्किन थी जहां पे टच हुआ था, कोई भी जो गर्म चीज है, ठंडी चीज है, कुछ भी है जिससे हमें बचना है, फिर स्पाइनल कॉर्ड तक गया मामला, सही है। उसके बाद वो मसल तक आया। मसल ये क्या थी, हमारी इफेक्टर थी, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड ये रिले न्यूरॉन ने पहुंचाया इसे और रिले न्यूरॉन ने इसे दिया, और यहाँ बीच में क्या था, मोटर न्यूरॉन था, यहाँ पे क्या था, सेंसरी न्यूरॉन था, ठीक है। तो रिसेप्टर, फिर स्पाइनल कॉर्ड, फिर मसल, सही है। यानी कि इसने रिसीव किया, स्पाइनल कॉर्ड तक पहुंचा, स्पाइनल कॉर्ड ने कहा कि भैया हाथ हटाना है वहां से, और ये स्पाइनल कॉर्ड ने मैसेज दिया इफेक्टर को, और फिर फौरन वो इफेक्टर जो मसल है हमारी वो वहां से हट, हटा लिया उसने हाथ हमारा, ठीक है। उसने हेल्प करी ताकि हमारा हाथ जो है हट जाए। अब ये बिल्कुल जनरल, बिल्कुल आपकी लैंग्वेज में मैंने आपको ये वाली बात समझाई है ताकि आपको समझ में आ जाए कि होता क्या है थोड़ा थोड़ा डिटेल, ठीक है। चलिए, तो हमारा जो जवाब है वो क्या है, वो यही है, क्योंकि देखो पहले स्पाइनल कॉर्ड तक कैसे पहुंच जाएगा भाई, पहले कोई रिसीव करेगा ना, कोई रिसीव करने के लिए होगा, तो ये भी नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता। अब ये वाले हमारे कटी गए थे पहले ही, ठीक है। तो हमारा रिसेप्टर, फिर स्पाइनल कॉर्ड, फिर मसल, सही है। ये है हमारा जवाब, A is the answer, okay. अब हम बात कर रहे थे कि the reflex arc is a simple nervous system pathway, जो कि मैंने आपसे डिस्कस कर लिया, पूरा रास्ता क्या है, and consist of the sensory receptor, यानी कि जो आपकी मसल है, जो भी जहां से रिसीव हुआ है कोई चीज, है ना, कोई चीज क्या मतलब बेसिकली जो आपका जो एनवायरनमेंट में जो भी चेंज हो रहा है, जो बेसिकली हम क्या कहेंगे उसे स्टिमुलस क्या आएंगे, ये क्या है, अगर कोई हीट है, पेन है, कुछ भी है, तो ये क्या है, दिस इज स्टिमुलस, ठीक है। ये कोई भी वर्ड क्या होता है, कुछ नहीं, स्टिमुलस होता है ये, ठीक है। कोई भी स्टिमुलाई है, स्टिमुलस है जिसने अफेक्ट किया आपको, यानी उससे अब आपको बचना है। अब ये efferent neuron, centre, efferent neuron and effector organ, ये एफरेंट न्यूरॉन क्या है, बेसिकली सेंसरी न्यूरॉन की बात हो रही है। सेंटर क्या है आपका, जो स्पाइनल कॉर्ड है। इफरेंट न्यूरॉन क्या है आपका, मोटर न्यूरॉन जो मैंने बताया। और इफेक्टर ऑर्गन क्या है आपका, जो यहाँ पे जो मसल है, सही है, जो भी आर्म की जो मसल है वो इफेक्टर ऑर्गन हो गई, सही है। चलिए, द एफरेंट और sensory neuron transmit the sensory information from sensory receptor. तो रिसेप्टर ने जो इंफॉर्मेशन रिसीव करी वो आपके न्यूरॉन ने पकड़ा, सेंसरी न्यूरॉन ने पकड़ा, या एफरेंट की अगर हम बात करें उसने पकड़ा और वो ले गया कहां पे, स्पाइनल कॉर्ड पे। स्पाइनल कॉर्ड क्या है, सेंसरी पाथवे, सीधी सी बात है। जो स्पाइनल कॉर्ड क्या है, ये डील करता है, मतलब इसमें ब्रेन शामिल होता ही नहीं है, ठीक है। ये देख रहे हैं मैसेज टू ब्रेन, तो ब्रेन तो शामिल ही नहीं है, ब्रेन का, brain does not involve in reflex action, okay. तो ब्रेन जो है वो शामिल नहीं होता रिफ्लेक्स एक्शन में, तो ये बात हमें बिल्कुल कंफर्म कर लेनी है। चलिए, फ्रॉम सेंसरी रिसेप्टर, ये वाली बात होगी, रिसेप्टर्स नॉट विद मसल्स।
The interneuron of spinal cord integrate the incoming information. Interneuron किसकी बात हो रही है यहाँ पे? रिले न्यूरॉन की बात हो रही है। Is relate to motor efferent neuron. The motor pathway transmits the signal from motor neuron to the effector organ, muscle and glands etcetera. तो ये पूरी वही बात है जो मैंने आपको समझाई। अब देखिए एक बार दोबारा से सुन लीजिए क्योंकि ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, this is very very important, और ये आती है, क्वेश्चन इस पे आते हैं। सबसे पहले कोई भी स्टिमुलस है, वो हीट हो सकती है, ठीक है, वो पेन हो सकता है, कोई, कोई पॉइंटेड चीज अगर चुभ गई आपके, सही है, कोई सुई वगैरह चुभ गई तो आप हाथ हटाएंगे तो आपके क्या है, स्किन है, जैसे मान लीजिए ये है उंगली मेरी, ये बहुत गर्म है कोई चीज है ना, मैंने इसे छुआ छुलाया इसे, तो मेरी स्किन में रिसेप्टर हैं जो रिसीव करेंगे कि भाई ये इन्फॉर्मेशन नहीं है, ये, ये ऐसी चीज है जो कि आपको नुकसान पहुंचा रही है, तो बॉडी तो अपना बचाव करेगी ना, तो अपना बचाव करने के लिए जो एक्शन करती है वही रिफ्लेक्स एक्शन है, यही तो है रिफ्लेक्स एक्शन और कुछ नहीं है। इसमें कौन कौन शामिल है? इसमें आपके सेंसरी न्यूरॉन शामिल है जिसे हम एफरेंट न्यूरॉन कहते हैं, इसमें आपका रिले न्यूरॉन शामिल है जो कि स्पाइनल कॉर्ड से कॉन्टेक्ट में रहता है, जो स्पाइनल कॉर्ड को बताता है, फिर वो स्पाइनल कॉर्ड आपकी शामिल है, ठीक है, फिर स्पाइनल कॉर्ड से मैसेज आता है रिले न्यूरॉन पर, रिले न्यूरॉन भेज देता है कहां पे, इफेक्टर न्यूरॉन या फिर इफरेंट न्यूरॉन पर, ठीक है, इफरेंट पर। इफेक्टर क्या करता है कि वो इन्फॉर्मेशन वो लेकर जा रहा है कि अब जो उससे इफेक्ट, जो, जो चीज, जो मसल या कोई जॉइंट है वो जो इफेक्ट होना है उससे, यानी जहां पर अब काम होगा उस, उस चीज से बचने के लिए जो चीज यूज होगी अब, ठीक है, तो उस पर काम होगा हमारा। तो ये पूरा जो रास्ता है, पाथवे है, this is called reflex arc. Okay, चलिए बहुत डिस्कशन हो गया इस पर, अगले सवाल पे हम चलते हैं। Nuclear membrane bound organelles are absent in, सीधी सी बात है, यूकैरियोट प्रोकैरियोट की बात हो रही है। बैक्टीरिया क्या है? प्रोकैरियोट है, ये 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 सब क्या है? यूकैरियोट हैं, ठीक है। चारा है, वल्वा है, क्लेडोफोरा है, ये सब क्या है? ये सब है यूकैरियोट, एल्गी है भाई। तो बैक्टीरिया क्या है? Bacteria is the answer. जो प्रोकैरियोट्स होते हैं, जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उसके अंदर कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल एब्सेंट होता है, मतलब कि होता ही नहीं है, सही है, कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल नहीं होता किसके अंदर? प्रोकैरियोट के अंदर। और बैक्टीरिया जो लिखा है ऑप्शन नंबर ए में, वही तो है प्रोकैरियोट, उसमें ही तो नहीं है, तो यही तो पूछा है हमसे, सिंपल सी बात। तो इसका क्या जवाब है? इसका जवाब है बैक्टीरिया। अब जरा हम ये देख लें थोड़ा सा प्रोकैरियोट और यूकैरियोट का डिफरेंस। प्रोकैरियोट वो ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर जो न्यूक्लियस है वेल डेवलप नहीं है, चलिए हम देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं ना। और यूकैरियोट जिसमें वेल डेवलप है। मोस्ट प्रोकैरियोट्स आर यूनिसेलुलर, और यूनिसेलुलर हैं भाई। प्रोकैरियोट कौन होते हैं? प्रोकैरियोट कौन होते हैं जल्दी जल्दी बताओ। साइनोबैक्टीरिया है आपका, आर्की बैक्टीरिया है आपका, और कौन है, और कौन है? बैक्टीरिया, ठीक है। तो ये तीन क्लासेस हैं इसकी यहाँ पर। तो ये क्या है? यूनिसेलुलर है, यानी कि एक ही सेल का पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म है। और ये क्या है? Eukaryotes, they are multicellular but they can be unicellular. अब इसका जवाब अगर आपको चाहिए तो आपको हमारा सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। चलो खैर बता देता हूं। <laughs> तो इसका जवाब यह है कि जैसे अगर मैं बात करूं यीस्ट की, ठीक है, ईस्ट क्या है? एक फंगस है, फंजाई है। तो जब फंगस है तो वो यूकैरियोट है, ठीक है, यूकैरियोटिक हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है फंगस। तो फंगस है एक सिंगल सेल का है, लेकिन इन्होंने क्या लिखा है कि मोस्ट यूकैरियोट्स आर, अच्छा इन्होंने मोस्ट वर्ड यूज कर दिया ना, तो ठीक है, मतलब कि मोस्टली मल्टीसेलुलर होते हैं but they are unicellular as well. जैसे कि हम अगर ईस्ट की बात करें, सही है, और यूनिसेलुलर यूकैरियोट जो अलग क्लास है पूरी, वो कौन है? वो प्रोटोजोआ, भाई अमीबा है, पैरामीशियम है, यूग्लिना है, ये सब कौन है? लेशमेनिया, ये सब कौन है? ये सब यूनिसेलुलर है, सिंगल सेल के ऑर्गेनिज्म है, बट दे आर यूकैरियोट, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है। अब the nucleus is poorly defined, जो प्रोकैरियोट है इसका नाम प्रोकैरियोट इसीलिए है क्योंकि इसका न्यूक्लियस जो है वो बिल्कुल बेकार सा होता है, डिफाइंड नहीं होता अच्छे से, तो ये कहां घूम रहा है, कहां रह रहा है, कोई पता नहीं है इसका। The absence of nuclear membrane, कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती इस पर, इसीलिए उसे हम कहते हैं न्यूक्लियोइड। क्या कहते हैं उस कंडीशन में उसे? न्यूक्लियोइड, यानी कि इनकम्प्लीट न्यूक्लियस, ओके। और अब जब न्यूक्लियस ही कंप्लीट नहीं है तो न्यूक्लियस के अंदर जो होता है न्यूक्लियोलस, वो कहां से उसमें प्रेजेंट होगा? तो nucleolus is absent in prokaryotes but it is present in eukaryote, ठीक है। Cell organelles such as plastids, जिसका हम क्लोरोप्लास्ट पढ़ रहे थे कि प्लास्टिड का एक टाइप, एक क्लोरोप्लास्ट भी है, अमाइलोप्लास्ट है, ल्यूकोप्लास्ट है, बहुत है, पढ़ेंगे हम जब आप सब्सक्रिप्शन लेंगे। <laughs> चलिए खैर, आप देख सकते हैं हमारा जो, अ, लेक्चर अगर हमारा मौजूद है यहाँ पे आपके लिए, तो आप देख लेंगे उसमें, ठीक है, प्लेटफॉर्म पर। तो such as plastid, mitochondria, Golgi body etcetera are absent, ये सब नहीं होते इसमें। ये जो सेल के ऑर्गेनेल हैं जो सेल के फंक्शन में हेल्प करते हैं। अब सेल क्या है? Cell is the basic unit और फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ, ठीक है। तो भाई सेल जो है वो भी तो काम करने के लिए, उसके काम करने के लिए भी तो उसके ऑर्गन है, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया है, गोल्गी बॉडी है, लाइसोसोम है, राइबोसोम है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, स्पिंडल फाइबर है, क्लोरोप्लास्ट है, अमाइलोप्लास्ट है, सो ऑन, बहुत सारे हैं, सही है। इनका सबका अपना अलग अलग काम है। तो सेल ऑर्गेनेल जो है मोस्टली ज्यादातर इसमें नहीं होते प्रोकैरियोट में। अब जैसे कि प्लास्टिड है, माइटोकॉन्ड्रिया है, गोल्गी बॉडी है, एटसेट्रा, दे आर प्रेजेंट, यानी कि जो यूकैरियोट है तो इसमें तो सब कुछ होगा, सारे ऑर्गेनेल होंगे अच्छे से, ठीक है। अब इसकी एग्जांपल हम बात करें तो bacteria and blue green algae are prokaryotic cells, but fungi है, प्लांट है, एनिमल सेल्स हैं, दे आर यूकैरियोटिक, ओके। तो हमें अंदाजा हो गया what are prokaryotics and what are eukaryotic. तो सवाल हमारा पूछा है कि कौन से ऐसे ये जो नीचे निम्नलिखित लिखे हुए, अ, ऑप्शंस में से, ऑप्शन मुझे नहीं पता, ऑप्शंस में से आप हमें ये बताएं कि किस में झिल्ली जो है नहीं होती, यानी कि कौन सा मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल जिसमें नहीं होते। तो हमने देखा अभी कि जो प्रोकैरियोट है इसमें नहीं होते, तो प्रोकैरियोट हमें यहाँ पे ये नजर आ रहा है बैक्टीरिया, सही है, ठीक है, यही हमारा आंसर। अब आगे बढ़ जाए, क्वेश्चन नंबर 88 क्या कह रहा है हमसे, involuntary actions such as blood pressure, BP आपका, सैल्वेशन, सैल्वेशन क्या है? आज बिरयानी बनी है खाने में, आया मुंह में पानी? या फिर अगर आप, अ, वेजिटेरियन हैं तो आज पनीर बना है, शाही पनीर बना है, आया मुंह में पानी? आया ना। तो ये क्या है? दिस इज कॉल्ड सैल्वेशन, ठीक है, यानी कि अब जो रो-, क्या कहते हैं हम, लार कहते हैं, राल कहते हैं, जो भी है, तो जो आपके मुंह में जो सलाइवा आता है ना, तो दिस इज सैल्वेशन।
and human, uh, in a human brain are controlled by. तो हमसे ये पूछा है कि इनवॉलंटरी एक्शन, जैसे कि बीपी, हमारी बॉडी का जो ब्लड प्रेशर है, हमारा ब्लड किस प्रेशर से चल रहा है, ये हमारे कंट्रोल में है क्या? नहीं है हमारे कंट्रोल में, है ना। बीपी है, सेल्वेशन है, in a human brain is control by. तो ये सब चीजें जो है किससे कंट्रोल होती हैं? ह्यूमन ब्रेन में ऐसा क्या है, उस हिस्से का क्या नाम है जिससे कंट्रोल होती है? क्या वो सेरिब्रम से कंट्रोल होती है? सेरिब्रम क्या है? Cerebrum is the largest part of the brain. Cranium से होती है, भाई क्रेनियम तो ढक्कन है हमारे इसका, जो हमारी खोपड़ी है, स्कल है, this is called cranium. Cranium क्या है? ये, ये तो एक बॉक्स है, ठीक है, ब्रेन बॉक्स कह लो आप इसे, जिसमें हमारा ब्रेन रखा हुआ है। क्रेनियम तो ये तो हो ही नहीं सकता। हाइपोथैलेमस ये एक ग्लैंड है, ठीक है, ये हम हार्मोन्स वाली चीज पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा व्हाट इज हाइपोथैलेमस या मेडुला। तो या तो ए होगा या डी होगा, क्योंकि ये मेन मेन पार्ट है, ठीक है, इनका कुछ काम है पर्टिकुलर, सही है। तो अब क्या है, कौन सा पार्ट है जो इनवॉलंटरी एक्शन को कंट्रोल करता है? अब आपका सवाल ये होगा कि सर ये बताइए कि इनवॉलंटरी एक्शन होते क्या हैं आखिर? तो बेटा इनवॉलंटरी एक्शन और वॉलंटरी एक्शन दो तरह के एक्शंस होते हैं। जैसे कि मैं चल रहा हूं, फिर रहा हूं, मैंने अपना हाथ उठा लिया, नीचे कर लिया, ठीक है, मैंने ऐसे कर लिया, ऐसे कर लिया, तो ये क्या है? वॉलंटरी, जो मेरे बस में है, जो मैं कर सकता हूं। मैंने सोचा, मैंने पेन पकड़ा हुआ हूं, पकड़ा हुआ हूं, मैं छोड़ दिया, छोड़ दिया, पेन दूसरे हाथ में ले लिया, ये वॉलंटरी एक्शन है। अब जो चीजें मैं नहीं कर सकता, जो ऑटोमेटिकली चल रही है मेरी बॉडी में, जैसे कि मेरा ब्लड प्रेशर मैं कंट्रोल नहीं कर सकता, ठीक है, जैसे मेरी हार्ट बीट कंटिन्यू चल रही है, मैं नहीं कहूंगा अरे यार मैं सोने जा रहा हूँ, हार्ट बीट रुक जा थोड़ी देर के लिए, थक गया होगा भाई रुक जा, ऐसा तो नहीं कर सकता मैं, ठीक है। या फिर मुझे अगर उल्टी आ रही है, या फिर मुझे अगर मैं बिरयानी के बारे में जैसे मुझे बहुत पसंद है, मैं सोच रहा हूँ तो फिर मेरे मुंह में पानी आ गया, तो अब ये मेरे कंट्रोल में नहीं है कि भाई नहीं आना चाहिए, सही है। तो this kind of actions are involuntary action. तो ब्रेन का एक पार्ट है जो पर्टिकुलरली इन चीजों से डील करता है, तो वो कौन सा पार्ट है? हमने ये दोनों तो हटा ही दिए सिरे से, क्योंकि ये तो एक ग्लैंड है और ये क्रेनियम क्या है, ये ब्रेन बॉक्स है जिसके अंदर हमारा ब्रेन सुरक्षित रखा हुआ है। तो सेरिब्रम या मेडुला, तो भाई इसका जवाब है मेडुला, ठीक है, मेडुला ओब्लोंगाटा, इसका पूरा नाम है भाई साहब का मेडुला ओब्लोंगाटा। तो medulla oblongata is the correct option in this particular question. अब जरा थोड़ा सा ये देख लीजिए मेडुला के बारे में क्या है क्या नहीं है। ये रहा आपका छोटा सा, ये रहा मेडुला, जिसे हम क्या कहते हैं, brain stem. Medulla is also called brain stem, यानी कि वो पार्ट जो स्पाइनल कॉर्ड, ये है स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन को जोड़ के रखा हुआ है, यानी कि एक junction between spinal cord and brain is medulla. ये भी सवाल आया है कई बार, इसलिए मैंने आपसे डिस्कस किया कि brain stem is also called medulla. बहुत अच्छी बात। चलिए साहब देखो, ये रहा मेडुला ऑब्लोंगाटा, ये रहा पोन्स और यह मेसेनसेफेलॉन। ओके, <clears throat> तो अब हम मेडुला के बारे में देखें। Carries out and regulates life sustaining function such as breathing. आपकी ब्रीदिंग है क्या आपके कंट्रोल में है? नहीं, नहीं। कितनी देर के लिए रोक लोगे? दो तीन मिनट, चार मिनट, दस मिनट, भाई फिर तो आपको लेनी पड़ेगी ना सांस, वरना निकल लोगे, सही है। तो swallowing and heart rate, the medulla is easily the most important part of the brain. जाहिर सी बात है, जब ये सब चीजें कंट्रोल कर रहा है तो इंपॉर्टेंट पार्ट है। इट्स फंक्शंस आर इनवॉलंटरी। अब इनवॉलंटरी का मतलब मत पूछना, मैं बता चुका, ठीक है। We would not be able to live without the medulla because of myriad and crucial task. भाई हम बिना मेडुला के कैसे जिंदा रह सकते हैं? क्या आप सांस लेना छोड़ देंगे? ठीक है, नहीं छोड़ेंगे ना।
Performs including regulating blood pressure and breathing. Okay, as a part of the brain stem, as a part of the brain stem, it also help transfer neural message from the brain to the spinal cord. मैंने बताई ये वाली बात कि ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को जोड़ कौन रहा है, कौन जोड़ रहा है? मेडुला जोड़ रहा है। तो भैया जो भी ब्रेन से स्पाइनल कॉर्ड में मैसेज जा रहा है तो मेडुला के होते हुए तो जाएगा, मेडुला के थ्रू ही तो जाएगा, सही है। तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से मिल गई है। मेडुला पे अब जो भी सवाल आएगा आप कर लेंगे बहुत अच्छे से। क्वेश्चन नंबर 89 की तरफ अगर हम बढ़े तो हमसे ये कह रहा है कि कौन सा प्लांट का cell, which plant cell allows transport of water and mineral vertically. तो वाटर एंड मिनरल का ट्रांसपोर्ट करना है, ट्रांसपोर्टेशन की बात है तो भाई ट्रांसपोर्टेशन में कौन कौन है शामिल? जाइलम होता है और फ्लोएम होता है। अगर ये आपने पढ़ा हो तो प्लांट के टिश्यूज हैं जो ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करते हैं, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम करता है वाटर और मिनरल के ट्रांसपोर्ट में हेल्प, ठीक है, और फ्लोएम करता है फूड के ट्रांसपोर्ट में हेल्प, सही है। जो फ्लोएम करता है वो बाई डायरेक्शनल होता है, यह सवाल भी कई बार आता है। फ्लोएम जो होता है वो बाई डायरेक्शनल होता है और जो जाइलम होता है वो यूनी डायरेक्शनल होता है। अब देखो ये है, ऐसे देखो थोड़ा सा, ये प्यारा सा पौधा, चलो हम्म <clears throat> रूट है, हमने वाटर और मिनरल जो है भेज दिया, वाटर और मिनरल जो है वो भेज दिया, ठीक है। जाइलम जो है वो ले गया, नीचे से ले गया ऊपर की तरफ, कौन ले गया? जाइलम, ठीक है। जाइलम जो टिश्यू है वो ले गया, ट्रांसपोर्ट कर रहा है किसको? वाटर और मिनरल को फ्रॉम रूट। क्या वाटर और मिनरल रूट के अलावा कहीं और से एब्जॉर्ब होता है? नहीं होता, तो जाहिर सी बात है नीचे से ऊपर ही जाएगा, ऊपर से नीचे तो नहीं आएगा। तो ये जो जाइलम का काम है, जो जाइलम है, दिस इज ऑलवेज यूनिडायरेक्शनल। ये सवाल भी कई बार आ चुका है, तो आपको ये बात पता होनी चाहिए। अगर हम फ्लोएम की बात करें तो फ्लोएम जो है वो बाई डायरेक्शनल होता है। बाई का मतलब क्या है कि ऊपर से नीचे भी और नीचे से ऊपर भी ले जाएगा ट्रांसपोर्ट को, यानी कि फूड को। जैसे मान लो कि यहाँ पे कोई पत्ती है, ठीक है, तो इसने खाना बनाया, अब जो फ्लोएम है हमारा उसने खाना इससे लिया, ऊपर भी दे दिया थोड़ा थोड़ा नीचे भी दे दिया, तो दोनों तरफ जा सकता है ना। कोई नीचे वाली पत्ती खाना बना रही है तो ऊपर भी तो पहुंचना है, ऊपर वाली पत्ती बना रही है तो नीचे भी आना है खाना। तो फ्लोएम का काम क्या है? बाई डायरेक्शनल, प्लस रूट में भी तो पहुंचाना है खाना। भैया रूट कैसे बढ़ेगी, उसे भी तो खाना पीना चाहिए, जो आपका जो स्टार्च बनना है, ग्लूकोज बनना, वो रूट को भी तो चाहिए, सही है। तो ये वाली बात आपको समझ में आ गई। अब हम सवाल पे लौटते हैं, थोड़ा जाइलम फ्लोएम के बारे में डिस्कशन हो गया, ओके। अब सवाल क्या है कि भैया कौन से सेल, अब इन्होंने पूछा है कि जाइलम के अंदर भी जो कौन से सेल हैं जो ये काम कर रहे हैं, तो वाटर एंड मिनरल ये ट्रांसपोर्ट करता है जाइलम। तो जाइलम के कौन कौन है भैया, जाइलम के कौन कौन पार्ट होते हैं ये हम देखें जरा। ये देखिए, अगर हम सेल्स की बात करें तो जाइलम के सेल देखिए, ट्रैकिड्स हैं, दे आर जाइलम के सेल, फाइबर है, ठीक है। और फ्लोएम की अगर हम बात करें तो सीव प्लेट है और कंपेनियन सेल है, ठीक है। और हमारा ये फाइबर है, फ्लोएम फाइबर, ओके, जिसे हम फ्लोएम, अ, स्केलेरेन्काइमा भी कहते हैं। चलिए अब डिटेल तो हम बताएंगे, don't worry about that. But xylem को आपको यहाँ नजर आ रहा है कि भाई ट्रैकिड्स हैं और फ्लोएम में सीव प्लेट या सीव सेल आप कह सकते हैं या कंपेनियन सेल है। तो ये फ्लोएम के पार्ट ये है और जाइलम के पार्ट हमारा ट्रैकिड है, ओके। तो अगर हम यहां देखें तो यहाँ पर जाइलम की बात हो रही है तो कंपेनियन सेल आ गया यहाँ पे, तो हो नहीं सकता। सीव सेल आ गया, ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि ये तो किसके पार्ट है, ये तो फ्लोएम के पार्ट है ना, और फ्लोएम का क्या काम है, वो खाने को डील करता है, खाने को पहुंचाता है इधर से उधर, लीफ से लेगा और पहुंचा देगा जहां भी उसे पहुंचाना है। तो कंपेनियन सेल और सीव सेल आ गए जो कि फ्लोएम का पार्ट है, तो ये तो जवाब हो नहीं सकता इसमें, क्योंकि हमसे क्या पूछा, वाटर और मिनरल वाला। तो ट्रैकिड और कंपेनियन सेल, देखो यहाँ भी कंपेनियन सेल आ गया, इसे हटाओ। अब ट्रैकिड्स एंड वेसल ये बचा, तो ये बचा तो यही है हमारा, यानी जाइलम के जो पार्ट होते हैं, जो जाइलम के अंदर जो सेल्स आते हैं, जो टिश्यू है जाइलम, टिश्यू क्या है, ग्रुप ऑफ सेल्स। तो अलग अलग तरह के सेल्स हैं, एक तरह का सेल हमारा ट्रैकिड्स हैं और एक तरह के वेसल्स हैं, जो कि मैंने आपको अभी शो की एग्जाम। तो हमारा आंसर क्या होगा, tracheids and vessels, they help in the transportation of water and minerals vertically. ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। अब थोड़ा सा हम इसके बारे में देख लें क्या है क्या नहीं है। प्लांट वेस्कुलर सिस्टम हमारा जो जाइलम और फ्लोएम है, अगर हम इसकी बात करें, अगर हम जाइलम की बात करें, देखो ये देखो ये सिर्फ नीचे से ऊपर जा रहा है ना, क्या ऊपर से नीचे आता हुआ दिख रहा है? नहीं दिख रहा। और ये देखो ऊपर से नीचे भी आ रहा है, नीचे से ऊपर भी जा रहा है, नीचे से ऊपर भी जा रहा है, ऊपर से नीचे भी आ रहा है। तो ये बाई डायरेक्शनल है और ये क्या है, यूनिडायरेक्शनल। ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, आता है बहुत सारी किताबों में, ये चीज मिसिंग मुझे मिलती है, ठीक है, जो आपके लेवल की जो किताबें हैं उसमें। ट्रांसपोर्ट्स वाटर या जाइलम की बात हो रही है, जाइलम का थोड़ा फंक्शन और देख लेते हैं क्योंकि ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है और ये कॉम्प्लिकेटेड टिश्यूज हैं प्लांट के और इससे सवाल आपके आते ही आते हैं, इसलिए आप समझ लीजिए। ट्रांसपोर्ट वाटर एंड मिनरल्स, ठीक है, one way upward flow, one way का मतलब यूनिडायरेक्शनल है। Transport is bulk flow due to negative pressure, अब ये वाली बात अभी भूल जाइए, अभी मैं समझाऊंगा तो बड़ा दिक्कत हो जाएगी आपको, ठीक है। हॉलो डेड सेल्स, कुछ इसमें हॉलो सेल्स होते हैं, यानी ऐसे सेल जिनमें पोर हैं और डेड होते हैं मोस्टली, कोई एंड वॉल नहीं होती, इसी बात को भूल जाइए। Form centre of the vascular bundle, rich in lignin which supports the plant. अच्छा, लिग्निन जो है ना एक कंपोनेंट है जो प्लांट को सपोर्ट करता है, तो जाइलम जो है वो लिग्निन रिच होता है, लिग्निन ज्यादा होता है उसमें। लिग्निन क्या है, एक केमिकल कंपाउंड है, एक कंपोनेंट है, ठीक है, जो आपकी सेल्स की वॉल्स में रहता है, ठीक है। तो ये जो लिग्निन है ये थोड़ा सा ज्यादा रहता है यहाँ पे, जो कि प्लांट को सपोर्ट करता है कि टूट ना जाए, गिर ना जाए नीचे, ठीक है, ओके। अगर हम फ्लोएम की बात करें बच्चों, तो फ्लोएम फूड को ट्रांसपोर्ट कर रहा है, ठीक है, जो भी जो भी शुगर हमारी बनी, जो कार्बोहाइड्रेट जो बनना है, जो ग्लूकोज बनना है लीफ में, उसको ट्रांसपोर्टेशन कर रहा है उसका। Two way flow, bi directional, ठीक है, मैंने आपको बता दिया ये वाली बात। ट्रांसपोर्ट इज बाय ऑस्मोसिस और टर्गर प्रेशर। अब ये क्या है, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है, आप हमारे लेक्चर में सारी चीजें आपको पता चल जाएंगी। Live cells with no nucleus, इसके अंदर क्या है, देखो इसमें तो डेड सेल है आपके जाइलम के अंदर, बट फ्लोएम में लिविंग सेल है, ठीक है, लिविंग सेल है विद नो न्यूक्लियस, उनके अंदर न्यूक्लियस नहीं है। लेकिन perforated end walls outside edge vascular bundle also transport amino acid, mRNA and hormones. तो ये वाली बात भी इंपॉर्टेंट है कि फ्लोएम जो है वो फूड तो कर ही रहा है ट्रांसपोर्ट, बट साथ में वो अमाइनो एसिड भी करता है, एमआरएनए भी करता है और हार्मोन्स भी करता है। यानी कि फूड के अलावा और भी जो इसेंशियल कंपोनेंट हैं, जो मेन इंपॉर्टेंट चीजें हैं प्लांट की ग्रोथ के लिए, प्लांट के सर्वाइवल के लिए, वो भी कर रहा है। ओके, फ्लोएम। तो हमें आपको हमने जाइलम फ्लोएम अच्छे से समझ लिया, हमने आंसर देख लिया क्या है। अगले सवाल की अगर हम बात करें तो किंगडम मोनेरा, जो बैक्टीरिया वाली हमारी किंगडम है, इंक्लूड्स रेड येलो एल्गी ना, रेड ब्राउन एल्गी ना, ब्लू ग्रीन एल्गी या ग्रीन एल्गी ना, देखो ग्रीन ग्रीन एल्गी है, एल्गी है, एल्गी है, एल्गी है, एल्गी है, ठीक है। तो एल्गी है तो ये मोनेरा में तो है ही नहीं। क्यों नहीं है मोनेरा में? क्योंकि इनके पास क्या है, क्लोरोप्लास्ट है, ये फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं और ये एल्गी का पार्ट है। बट एक एल्गी नाम में लगा रखा है एल्गी, बट है नहीं वो एल्गी। अब नाम में क्यों लगा रखा है? क्योंकि वो बैक्टीरिया है, बट उसमें एल्गी वाली प्रॉपर्टी भी है, वो फोटोसिंथेसिस भी करता है। तो that is blue green algae. तो इसका जवाब क्या है? किंगडम मोनेरा की कौन पार्ट है इंक्लूड, कौन है इंक्लूड किंगडम, किंगडम मोनेरा में? ब्लू ग्रीन एल्गी, जिसको हम क्या कहते हैं? Cyanobacteria, R I A, cyanobacteria. Blue green algae is also called cyanobacteria. तो this is the answer. Okay, अब हम देखें किंगडम मोनेरा में कौन कौन आते हैं भैया? आर्की बैक्टीरिया आते हैं, नॉर्मल आपके जो बैक्टीरिया हैं वो आते हैं, और आपके आते हैं साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया वो बैक्टीरिया है जो फोटोसिंथेसिस कर सकता है, देखो हरे हरे नजर आ रहे हैं ये, और इसका ही दूसरा नाम क्या है? ब्लू ग्रीन एल्गी, ठीक है। अगर मैं इनके बारे में बताऊं आर्की बैक्टीरिया के बारे में, तो भाई ये उस तरह के बैक्टीरिया हैं, ये बहुत ही प्रिमिटिव टाइप के, और ये बहुत ज्यादा हार्श कंडीशन में पाए जाते हैं। हार्श कंडीशन मतलब कि जहां बहुत ज्यादा वोल्केनो, बहुत गर्म हो कोई जगह, बहुत ठंडी हो कोई जगह, तो आर्की बैक्टीरिया वहां पे आपको मिल जाएंगे। और इनके पर्टिकुलर काम है, डिटेल में हम पढ़ेंगे, डोंट वरी अबाउट दैट। चलो 91 की अगर हम बात करें क्वेश्चन की, तो in which cell organelles the complex sugar may be, may be made from simple sugar, यानी कि सिंपल शुगर है वो मिलकर क्या बन गई, कॉम्प्लेक्स बन गई, ठीक है। तो कौन सा जो सेल ऑर्गेनेल है जो ये काम कर रहा है, क्या वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कर रहा है, क्या वो गोल्गी अपरेटस कर रहा है, क्या लाइसोसोम कर रहा है, या माइटोकॉन्ड्रिया कर रहा है? आइए साहब देखते हैं। तो वो कर रहा है कौन? वो कर रहा है Golgi apparatus. Golgi apparatus is the answer. ये देखिए, its anatomy includes huge fold and stack membrane bound structure which is better known as cistern. ये देख रहे हैं आप, ये इस तरह की जो पोर्शन नजर आ रहा है ना आपको, ये बाउंडेड तरह से मुड़ा हुआ पोर्शन, इसे हम क्या कहते हैं? सिस्टर्नी, ठीक है। ये क्या है? ये है गोल्गी बॉडी का फोटो। और गोल्गी बॉडी क्या है? It plays role in packaging proteins. इसका काम क्या है गोल्गी बॉडी का? ये प्रोटीन्स को पैक कर रही है, ठीक है। And simple sugar into membrane bound vesicle, ये पैक कर रही है, देखो पैक करके इन्होंने इसके अंदर क्या क्या डाल दिया, प्रोटीन और शुगर्स डाल दिए, जो कि अब सेल में जहां भी जरूरत है वो वहां पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। सेल में जहां भी जरूरत है वहां पर वो पहुंच जाएगा, जो भी प्रोटीन है या अमाइनो एसिड प्रोटीन है या फिर शुगर है कोई, ठीक है। तो जब शुगर को पैक करेगी तो सिंपल सिंपल शुगर उठाएगी, उसे बना देगी कॉम्प्लेक्स। हमसे यही तो पूछा है कि कौन सा ऐसा सेल ऑर्गेनेल है जो सिंपल शुगर को कॉम्प्लेक्स शुगर में कन्वर्ट कर देता है। तो जो हमारा जवाब है वो क्या है? वो है Golgi apparatus. This is the answer. Endoplasmic reticulum क्या है, ये क्या करता है, अगर मैं इसकी बात करूं तो भाई ये दो तरह का होता है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। अब रफ क्यों है? क्योंकि यहाँ पर राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। राइबोसोम क्या करते हैं? वो प्रोटीन का सिंथेसिस करते हैं, ठीक है। स्मूथ क्या है? ये लिपिड के मेटाबॉलिज्म में काम करता है, सही है। अब ये सारी चीजें बहुत डिटेल्ड हैं, जब हम सेल चैप्टर जब हम पढ़ रहे हैं, पढ़ेंगे तो उसमें आपको सारी चीजें पता चलेंगी। जब आप आएंगे हमारे प्लेटफॉर्म पे तो आपको क्या है, what is R E R, what is S E R, क्या फंक्शन होता है, क्या नहीं होता, सब पता चलेगा। लाइसोसोम क्या है, इसे हम सुसाइडल बैग कहते हैं।
सुसाइडल बैग। अगर सेल में कोई भी दिक्कत हुई तो ये भाई साहब क्या है, फटे आते हैं, ये अपने अंदर से एंजाइम निकालेंगे हाइड्रोलिटिक और खत्म कर देंगे पूरे के पूरे सेल को, जिससे कि बाकी के सेल जो है वो खराब ना हो, एक ही सेल की कुर्बानी जाए। और माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, ये तो हमें सबको पता है कि this is the power house of the cell. क्या है? Power house of the cell. क्यों है power house of the cell? क्योंकि ये फॉर्म करता है एटीपी यानी कि एनर्जी करेंसी। अब एनर्जी करेंसी क्या है, एटीपी यानी कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट क्या है, डिस्कशन करेंगे जब आप हमारा क्या लेंगे, सब्सक्रिप्शन। बिल्कुल सही बात। तो खैर इसका जवाब आपको पता चल गया ना, Golgi apparatus is the answer. Okay, Golgi apparatus क्या है? In which cell organelle the complex sugar may be made from simple sugar. ठीक है, कौन सा ऐसा सेल ऑर्गेनेल है जिसके अंदर कॉम्प्लेक्स शुगर बनती है सिंपल शुगर को मिलाकर, मतलब सिंपल शुगर से कॉम्प्लेक्स शुगर बन रही है, यानी कि पैकेजिंग हो रही है ना शुगर की। तो कौन है, कौन कर रहा है? गोल्गी अपरेटस। क्यों कर रहा है? क्योंकि भाई सेल में किसी जगह जरूरत है, पहुंचाना है वो, तो ये यही काम करते हैं भाई साहब। 92, एनर्जी कैप्चर्ड, एनर्जी कैप्चर करना, पकड़ना, by green plants in terrestrial ecosystem is about, कितनी, कितने परसेंट एनर्जी जो है वो कैप्चर करता है जो टेरेस्टेरियल इकोसिस्टम है। सही बात है, क्या वो 1% है, क्या वो 3% है, या 5% है, या 10% है? तो आप जरा इस फिगर को देखिए, शानदार फिगर को आपके लिए मैं लेकर आया हूं। इसमें क्या कह रहा है हमसे कि जो भैया यहाँ पे जो लाइट एनर्जी है, देख रही है आपको लाइट एनर्जी, यानी कि जो सनलाइट से ही तो आ रही है भैया लाइट एनर्जी। तो लाइट एनर्जी जो है, अब मान लो ये इतनी आई, देखो one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, 20 lakh kilo calorie per metre square per year, यानी इतनी 20 लाख मानो, बस 20 लाख कह रहा हूं, 20 लाख यूनिट एनर्जी आई। ठीक है, अब हमसे सवाल ये पूछा कि जो एनर्जी कहां जा रही है, जो हमारे टेरेस्टेरियल, अ, इकोसिस्टम में आ रही है, सही है, तो उसमें क्या है, सबसे पहले लेवल पर, पहले ट्रॉफिक लेवल, इसे हम क्या कहते हैं, ट्रॉफिक लेवल। क्या कहते हैं इसे? Trophic levels. ये कौन सा लेवल है? ये this is first trophic level, this is second, this is third, this is fourth. Okay, तो जैसे जैसे नीचे से देखो ये ग्रीन प्लांट्स हैं, ग्रीन प्लांट्स ही तो एब्जॉर्ब कर रहे हैं ना, जो सूरज से एनर्जी आ रही है, कौन एब्जॉर्ब कर रहा है भाई? हमने क्लोरोफिल अभी देखा ना, क्लोरोफिल ट्रैप करता है एनर्जी को, यानी कि एनर्जी पकड़ रहा है, उसे एब्जॉर्ब कर रहा है, अपने पास कैप्चर कर रहा है। ठीक है, तो जब कैप्चर कर रहा है तो एनर्जी जो है वहां से चेंज हो रही है एनर्जी, यानी कि वो यूज कर रहा है प्लांट जो है उस एनर्जी को। तो वो कितनी एनर्जी सनलाइट से जो भी एनर्जी पड़ रही है, क्योंकि सनलाइट से तो बहुत सारी एनर्जी आती है, तो कितने परसेंट जो है वो प्लांट या फिर जो टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम का जो, जो पहला लेवल है, जो प्लांट्स हैं, वो कितने परसेंट कैप्चर कर पाते हैं, सवाल है हमारा ये। तो कितने परसेंट कर पाते हैं? सिर्फ और सिर्फ 1%। समझ में आई ये वाली बात? यानी कि 99% जो एनर्जी है जो सूरज भेज रहा है, जो पड़ रही है प्लांट पे, वो एब्जॉर्ब या कैप्चर नहीं हो पाती। क्लोरोप्लास्ट सिर्फ और सिर्फ जो उसके जितने भी पत्ते हैं, पूरा जो प्लांट है, वो सिर्फ कितनी पकड़ पाता है एनर्जी? सिर्फ 1%। तो 1% इज द आंसर। ओके, चलिए अब 1% जब इसने ले ली, अब 1% कितनी आई? 20 लाख। ठीक है, अब एक हमारा जो मिस्टर लिंडमान साहब जो एक, अ, साइंटिस्ट थे, उन्होंने दिया था एक लॉ, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम कहते हैं 10% लॉ।
इस लॉ में क्या होता है कि हर ट्रॉफिक लेवल में, जैसे देखो इसके अंदर कितनी आ गई, 20 लाख एनर्जी आ गई, 20 लाख यूनिट इसमें आ गई, ठीक है, इस पूरे में मिलाकर 20 लाख यूनिट। अब इसको जो भी खाएगा, जो भी ऊपर वाले इसके ऑर्गेनिज्म है, जिसे हम कहेंगे प्राइमरी कंज्यूमर, ठीक है, तो वो जो इस पे जब फीड कर रहे हैं तब एनर्जी कितनी पहुँच रही है, एनर्जी जो अब पहुंचेगी ना हर ट्रॉफिक लेवल पर, एनर्जी कितनी पहुंचेगी उस ट्रॉफिक लेवल का, यानी कि 20 लाख का कितने पहुंचेगी, सिर्फ और सिर्फ 10%। कितनी पहुँची, सिर्फ 10%। ओके, तो चलिए यहाँ पे हमारी जो लाइट एनर्जी थी वो कितनी थी, ट्वेंटी वन सेवन हंड्रेड, बीस लाख थी, ठीक है। अब यहाँ पर हमारी जब एब्जॉर्ब हुई तो कितनी एब्जॉर्ब हुई, सिर्फ 20,000। कितना, 1% यही तो है हमारा, 20,000 हुई। अब इस 20,000 का 10% कितना है, 2,000, ये ऊपर वाले उस पर गई लेवल पर। अब 2,000 का 10% 200, ये इससे ऊपर वाले लेवल पर गई। अब 200 का 10% 20, ये उससे ऊपर वाले लेवल पर आ गई। तो टॉप लेवल पर जो एनर्जी होती है वो सबसे ज्यादा कम होती है, ठीक है। जो एनर्जी होती है वो जो टॉप कार्निवोर होता है वो सबसे ज्यादा कम एनर्जी पहुँचती है उस तक, जो इकोसिस्टम की। ये सवाल भी और इस, ये पिरामिड आपको नजर आ रहा है, पिरामिड ऑफ एनर्जी कहिए आप, तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, बनते हैं। जब हम अपना एनवायरमेंट चैप्टर पढ़ेंगे उसमें सारी चीजें हम बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे। ओके, अभी हमने ये, ये चीज देखी, जो सवाल का हमारा जवाब था क्या है, 1% एनर्जी कैप्चर ग्रीन प्लांट कर पाएँगे सिर्फ और सिर्फ 1% फ्रॉम दी सोलर एनर्जी या फ्रॉम दी सनलाइट। चलो ये क्या था, flow of energy in trophic levels, ठीक है। अगला सवाल क्या कह रहा है हमसे कि भैया evolution occurs due to natural selection. Natural selection, जो भी जो, अ, इंसान है, जानवर है, कुछ भी है, जो भी ऑर्गेनिज्म है, अगर वो बिल्कुल फिट है, फाइन है, ठीक है, अगर वो जो बदलते हालात हैं उनसे लड़ने की क्षमता रखता है, तभी वो आगे अपना जीवन जो है वो बसर कर सकता है। तो ये बात किसने कही थी कि भैया जो एवोल्यूशन है, ठीक है, वो नेचुरल सिलेक्शन है, यानी कि नेचर सेलेक्ट करता है जो फिट है, फिटेस्ट ऑफ द सर्वाइवल या सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, ये कहिए आप, फिटेस्ट ऑफ द सर्वाइवल कुछ नहीं, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो बिल्कुल फिट है उस एनवायरनमेंट के हिसाब से, जो ढल चुका है उस एनवायरनमेंट में, नेचर जो है, कुदरत जो है, वो उसे ही सिलेक्ट करेगी कि वो आगे बढ़े। अदरवाइज जो फिट नहीं है, जो नहीं ढल पा रहा, वो मर जाएगा और खत्म हो जाएगा। तो ये वाली बात जो थी वो किसने कही थी, ये कही थी हमारे चार्ल्स डार्विन साहब ने। तो यही पूछा है हमसे और हमने ये बता दिया कि चार्ल्स डार्विन साहब ने यही वाली बात कही थी, ठीक है। अब ये देख लीजिए आप, the crux of Darwin's theory of evolution focuses on the elimination, uh, elimination of inferior species. Inferior species कौन सी होती हैं? वो जो वहाँ पर नहीं ढल पा रही, ठीक है, कोई भी आया उसे मार के चला गया, वो स्ट्रांग नहीं बन पाई, वो माहौल के हिसाब से नहीं ढल पाई, जो ढल गई वो आगे बढ़ती गई, ठीक है, जो नहीं ढल पाई वो निकल गई। Gradually over time through a process called natural selection. तो नेचुरल सिलेक्शन ही वो प्रोसेस है जो इवोल्यूशन को आगे बढ़ाता है, इवोल्यूशन में हेल्प कर रहा है, सही है, ठीक है। अगला सवाल है which is not an inherited disease. Inherited का मतलब कौन सी ऐसी डिजीज है जो जेनेटिक नहीं है, नहीं है। इनहेरिटेड डिजीज मतलब जेनेटिक, जेनेटिक का मतलब फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग, यानी कि कहां से आई, पेरेंट्स से हमें मिली ऑफस्प्रिंग में, यानी कि जो पेरेंट्स के जो बेबीज हैं वहां तक पहुंची, पेरेंट्स से आ रही है, यानी कि खानदानी जो बीमारी हम कहते हैं ना हिंदी में, तो कौन सी नहीं है इनमें भैया? कलर ब्लाइंड्स है, कलर ब्लाइंडनेस है, हीमोफीलिया है, क्लाइनफेल्टर है, बट टाइफाइड नहीं है। टाइफाइड क्या है? टाइफाइड एक बैक्टीरियल है, बैक्टीरियल डिजीज है, ठीक है। कौन सा बैक्टीरिया? साल्मोनेला टाइफी, ठीक है। ये जो बैक्टीरिया है तो उससे होता है टाइफाइड। अब जरूरी थोड़ी है कि मतलब मेरे क्या कहते हैं अगर पेरेंट्स को टाइफाइड हुआ था तो मुझे भी होगा, नहीं भाई, उनमें था बैक्टीरिया, उन्होंने दवा खा ली, खत्म हो गया, मेरे अंदर नहीं है, सिंपल सी बात। तो लेकिन अगर colour blind, colour, colour blindness है, हीमोफीलिया है, पी एच आई, ये क्या है, अजीब से लिख दिया, हीमोफीलिया या क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम है, ये क्या है? ये इनहेरिटेड है, मतलब कि पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में ये चीज जाती है, पहुंचती है। ओके, तो हमारा जवाब है यहाँ पे टाइफाइड। अब जरा इसे थोड़ा सा इसके बारे में देख लें। देखो, colour blindness and haemophilia are X linked genetic defect. आपने अगर देखा हो तो एक्स वाई और एक्स एक्स, ठीक है। अगर हम, मैं सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमंस की बात कर रहा हूं, तो एक्स एक्स से क्या बनता है, गर्ल जो है गर्ल बॉर्न होती है, और एक्स वाई है तो क्या है, बॉय। तो एक्स लिंक्ड यानी कि एक्स जो क्रोमोसोम है यहाँ पे, तो इस एक्स क्रोमोसोम पर ऐसा कुछ डिफेक्ट है कि जिसकी वजह से क्या हो रही है, कलर ब्लाइंडनेस पहुंच रही है, सही है। अब ये बात अगर समझ में नहीं आई हो तो टेंशन की बात नहीं है। जब हम अपना इनहेरिटेड या जेनेटिक्स, वो जेनेटिक्स जब हम पढ़ेंगे, यानी कि जब हम हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन चैप्टर पढ़ेंगे, उसके बारे में हम ये सब चीजें डिस्कस करेंगे, डोंट वरी। तो कलर ब्लाइंडनेस क्या है, इट कैन बी इनहेरिटेड, यानी कि ये जो है वो जवाब नहीं है। अब टाइफाइड क्या है भैया? टाइफाइड एक बैक्टीरियल डिजीज है, cause by infection due to Salmonella typhi. तो सैल्मोनेला टाइफी जो है एक बैक्टीरिया है और बैक्टीरियल डिजीज है, तो ये इनहेरिटेड नहीं हो सकती, ठीक है। एक इंसान से दूसरे इंसान में फैल सकती है, ठीक है, हम कह सकते हैं कम्युनिकेबल है, बैक्टीरिया इसमें, इसमें पहुंच गया हो सकती है, बट ऐसा नहीं है कि उसके जीन्स में, उसके डीएनए में पहुंच जाए, ठीक है। अब हीमोफीलिया की बात करें, haemophilia is also sex linked recessive disease. Inheritance pattern of haemophilia is the same as the colour blindness, ठीक है। जिस तरह से कलर ब्लाइंडनेस जो है वो, आप ये क्या है, ये सेक्स लिंक्ड डिसऑर्डर है ना, ठीक है, जो सेक्स क्रोमोसोम है उस पर ही तो लिंक है, उस पर ही तो कोई ना कोई दिक्कत आई है, तो ये क्या है जो आपका हीमोफीलिया है ये भी सेक्स लिंक्ड है, ठीक है। अब ये भी पहुंचता है उसी तरह जैसे कलर ब्लाइंडनेस पहुंचती है, यानी कि ये भी इनहेरिटेड है, ओके, तो ये भी हमारा जवाब नहीं है। लेकिन मैं आपको थोड़ा थोड़ा इनके बारे में क्यों बता रहा हूं, क्योंकि आपको पता हो कि what is haemophilia, what is colour blindness and what is Klinefelter syndrome. Sometimes we called Klinefelter और एक्स एक्स वाई। देखिए अब हमें पता है कि एक्स एक्स है तो गर्ल, एक्स वाई है तो बॉय। अब अगर इस एक्स एक्स में एक और एक्स अगर जुड़ गया तो क्या बन जाएगा, सुपर गर्ल। <laughs> खैर उसे हम कहेंगे क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, ठीक है, where boy and man are born with extra X chromosome, ठीक है। अगर कोई बॉय है, देखो ये बॉय है, ठीक है, इसके पास एक और क्रोमोसोम आ गया, तो अब ये क्या हो गया, ये शो कर रहा है हमें किसको, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम को, सही है। तो ये क्या हो गई, अब एक बीमारी हो गई, यानी कि एक क्रोमोसोम इसमें एक्स्ट्रा बढ़ गया, ओके। तो ये सारी चीजें क्या है, इनहेरिटेड हैं, पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में आ जाती हैं, बट टाइफाइड नहीं आता। तो हमारा जवाब यहाँ पे क्या है, जवाब है हमारा क्या है बच्चों, हमारा जवाब typhoid, which is not inherited disease, okay, typhoid.
चलो अगली बात 95, one of the best solution to get rid of non biodegradable. Non biodegradable कौन होता है? जैसे हमारी प्लास्टिक है, ठीक है, यानी कि जो कभी भी डिग्रेड नहीं हो सकता, जो बैक्टीरिया है या फंजाई है उसे उस पर एक्ट करके उसको बिल्कुल मिट्टी में नहीं मिला सकते अगर हम कहें जनरली, ठीक है, वो नॉन बायोडिग्रेडेबल कहलाता है। तो क्या हम उसे क्या करें, जो बेस्ट सोल्यूशन है वो क्या है इनका? भाई क्या हम उसे जला दें, उससे काम हो जाएगा? क्या हम उसे डंप कर दें, दफना दें, उससे काम हो जाएगा? क्या हम उसे या फिर बरी कर दें, ठीक है, एक जगह दफन कर दें, डंपिंग कर दें, बरिंग कर दें या बर्निंग कर दें, जला दें, नहीं होगा उससे काम। प्लास्टिक को आप दफना दो, क्या वो खत्म हो जाएगी? नहीं होगी भाई, वो तो वैसे की वैसी रहेगी, यानी कि एनवायरमेंट को एनवायरमेंट को पॉल्यूटेड करेगी, कंटेमिनेट करेगी। तो हम क्या करेंगे, उसको करेंगे रिसाइकिल। प्लास्टिक को रिसाइकिल करके, यानी बोतल है उसे दोबारा से रिसाइकिल करके हमने एक दूसरी बोतल बना दी, तो इससे क्या है, वो चीज यूज में है, ठीक है। तो प्लास्टिक है बट यूज में है, वो पॉल्यूट नहीं कर रही इतना ज्यादा। तो recycling is the best option. तो रिसाइकलिंग इज द आंसर। ये देखिए, recycling is the best way to get rid of non-biodegradable waste. Burying will not have any effect on bio, non-biodegradable waste. तो नॉन बायोडिग्रेडेबल पे जो बरिंग है, यानी कि उसे दफनाना या डंपिंग करना या उसे जला देना, आप जलाएंगे तो और ज्यादा आप वातावरण को खराब कर देंगे, पॉल्यूट कर देंगे, ठीक है, बिल्कुल काला काला धुआं उठेगा उससे। आप कभी प्लास्टिक जलाइए आपको पता चल जाएगा, वैसे मत जलाइएगा, ठीक है, बिकॉज उससे एनवायरमेंट जो है वो प्रदूषित होता है, पॉल्यूटेड होता है। तो इसका जवाब हमारा क्या है बच्चों? इसका जवाब है हमारा recycling. Recycling is the best way, ठीक है। आपने अगर थ्री आर्ट्स के बारे में पढ़ा हो, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, आप हमारा ज्वाइन करिए Digi Classes प्लेटफॉर्म, हम आपको बताएंगे सारी चीजें डिटेल में। ओके, चलिए अब ये सवाल देखिए जरा। हु सैक्रिफाइस्ड हर लाइफ, किसने अपनी जिंदगी कुर्बान कर दी, अलॉन्ग विद 363 अदर, 363 लोग और उनके साथ मारे गए 1731 में, for the protection of Khejri trees. Khejri trees को बचाने के लिए, यानी कि कुछ खेजरी के पेड़ों को बचाने के लिए किस औरत ने, क्योंकि हर लिखा है ना यहाँ पे, किस औरत ने 363 और लोगों के साथ अपनी जिंदगी कुर्बान कर दी। तो वो औरत कौन थी, वो महान देवी कौन थी? वो थी अमृता देवी बिश्नोई। कौन थी? अमृता देवी बिश्नोई। ये एक एनवायरमेंटलिस्ट थी, ठीक है। यहाँ पे जब पेड़ काटने पहुंचे इनके गांव में लोग, तो भैया क्या किया इन्होंने, अपनी जान दे दी, लेकिन पेड़ नहीं कटने दिए। अब इनकी कहानी थोड़ी देखते हैं क्या है क्या नहीं है। ये देखिए, ये जो सवाल है हमारा, ये इसका जवाब आपको मिलेगा नहीं इतनी आसानी से, ठीक है। एक रिसर्च पेपर से निकाली हुई इंफॉर्मेशन है ये। तो अब क्या है जरा देखिए, Bishnoi is first environmentalist of India. Bishnoi कौन थी? वो फर्स्ट एनवायरमेंटलिस्ट थी इंडिया के, जिन्होंने पेड़ों को बचाना है, पानी को प्रदूषण में नहीं, प्रदूषित नहीं होने देना, यानी कि पॉल्यूशन नहीं होने देना, ये सारी जो एनवायरमेंटल कंसर्न है इनको जगाया, ठीक है। तो the direct concern of Indian women with environment protection can be traced long back to 1731 AD. देख रहे हैं आप कितनी पुरानी बात है ये। द बिश्नोई पीपल ऑफ राजस्थान, कहाँ के थे बिश्नोई पीपल? इस पर देखिए सवाल आ सकता है, क्योंकि एमयू ने जब पूछा है तो इसके बारे में और डिटेल कुछ ना कुछ पूछ सकता है, तो ये बात आपको पता होनी चाहिए, इसीलिए मैं इतना कच्चा चिट्ठा लेकर आया हूं आपके लिए। The Bishnoi people of Rajasthan credited for the first use of Chipko tactics against tree felling. Chipko movement के बारे में आपको सुना है ना, चुपक के पेड़ से, ताकि भैया हमें भी काट दो पेड़ के साथ, पेड़ नहीं कटने देंगे, ठीक है। तो बिश्नोई मूवमेंट जो था इसमें begin with the royal order of Maharaja Abhay Singh. Maharaja Abhay Singh ने खेजरी जो ट्रीज हैं उन्हें काटने का ऑर्डर दे दिया। अब भाई ये मूवमेंट हो गया शुरू, ठीक है, यानी पेड़ों को तो कटने नहीं देना है। क्यों? क्योंकि वो वर्शिप करते थे बाय द बिश्नोई, जो खेजरी ट्री थे उसको वो वर्शिप करते थे, उसकी उसको भगवान मानते थे, ठीक है। तो जो बिश्नोई लोग थे वो भाई उस ट्री वो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, उनके रिलीजियस एस्पेक्ट से बहुत इंपॉर्टेंट था, तो भाई उसके लिए उन्होंने अपनी जान दे दी। For construction of fortress villagers under the leadership of Amrita Devi protested. अब अमृता देवी ने इस बात को संज्ञान में लिया, यानी कि लीडरशिप अपनी ली और निकल गई लोगों को लेकर कि भैया इस पेड़ को कटने नहीं देंगे। Against the order as she hugged, उन्होंने ट्रीज को हग कर लिया, पकड़ लिया, ठीक है। As a new form of dissent Amrita Devi and her three daughters were beheaded for disobeying royal order. भैया रॉयल ऑर्डर, राजा, कौन से राजा? महाराजा अभय सिंह, इनका ऑर्डर था कि भैया जो भी पेड़ है वहां से काटो हटाओ, सही है। लेकिन अमृता देवी जो है उनसे चिपक गई, नहीं कटने दिए पेड़। तो अमृता देवी को और उनकी तीन डॉटर्स को उनके सर जो है कलम कर दिए, जैसा कि हमें हमारे लिटरेचर से मिला, बी हेडेड सर काट दिए। क्यों काट दिए? क्योंकि उन्होंने राजा का हुक्म नहीं माना, <clears throat> नहीं माना। Just before her martyrdom Amrita Devi declared if a tree is saved even at the cost of one's head it's worth. अगर उन्होंने कहा अपने मतलब जब उन्हें मार दिया गया उससे पहले उन्होंने ये वाली बात कही थी कि अगर हम एक सर के बदले एक पेड़ भी बचा सकें तो वो भी बहुत है, ठीक है। अब ये देखिए कि इंपॉर्टेंट कितना है, कोई एक पेड़ कितना इंपॉर्टेंट है कि वो औरत ये कह रही थी कि कोई आप अगर एक कर सर कलम कर दो लेकिन एक पेड़ को छोड़ दो, सही है। तो ये बात कितनी इंपॉर्टेंट है। तो लोगों ने जो इन्वायरमेंट है उसको, उसकी जागरूकता फैलाने के लिए क्या क्या किया है, अपनी जान तक दे दी है, ठीक है। चलिए, Maharaja stopped order as 363 Bishnoi lost their life. तो इतने लोग मर गए तो महाराजा ने अपना ऑर्डर को रोक दिया कि भाई ये लोग नहीं मानेंगे, रुक जाओ रुक जाओ, ठीक है। यानी कि वो लोग वो हार गया एक तरीके से। Lost their life in non violent method for protection trees. They are upholding eco friendly principle still by saving water, हाँ, still by saving water by traditional water harvesting system, indigenous cultivation method for local areas and not killing any animal. यानी कि कुल मिलाकर यहाँ पे ये बात हो रही है कि जो बिश्नोई लोग थे वो किसी भी तरह का कोई इस तरह का काम नहीं करते थे, जैसे कि जानवरों को मारना, पानी को प्रदूषित करना। वो पानी बचाते थे, बारिश का पानी इस्तेमाल करते थे, वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम था उनके पास अच्छे से, ठीक है। तो वो किसी भी तरीके से एनवायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाते। Thus Bishnoi movement laid the foundation of environment protection movement in India. तो बिश्नोई मूवमेंट जो था इसने फाउंडेशन डाली किसकी? एनवायरमेंट प्रोटेक्शन की इंडिया के अंदर, ठीक है। This movement started by Amrita Bai in 1731। Amrita Devi जो थी वॉज रिवाइव्ड, यानी कि ये चीज जिंदा रही उनका मूवमेंट, ठीक है। Bachni Devi and Gauri Devi of Uttar Pradesh in 1972, they snatch the axe from the from the wood cutters and warned contractor not to be cut the trees. तो यूपी के अंदर जब 1972 में काटने की कोशिश हुई तो इन, इन दोनों औरतों ने, गौरी देवी, गौरा देवी ने और बिच-, अ, बशनी देवी ने क्या किया, उन्होंने भी यही किया कि उनसे उनके हथियार छीन लिए और उनसे कहा कि भाई इन ट्रीज को आप नहीं काट सकते, अगर आप काटेंगे तो आपको हमें भी काटना पड़ेगा ट्री के साथ, वो भी ट्री से हक कर कर वहां पर खड़ी हो गई। ठीक है, तो 1731 इंपॉर्टेंट बात है, खेजरी ट्री को काटने का हुक्म दिया राजा महाराजा अभय सिंह ने। ये चीज पूछ सकते हैं, कौन से ट्री थे, खेजरी ट्री थे। कब दिया था, 1731 में। बिश्नोई फर्स्ट मूवमेंट, अ, फर्स्ट मूवमेंट कौन सा था, क्या था, आपको पता चल गया। किसने लीड किया था, अमृता देवी ने। सही है, तो ये सारी चीजें हैं, यही आई हैं। और हमारा यही सवाल है कि किसने अपनी लाइफ दे दी तीन सौ तिरसठ और लोगों के साथ 1731 में, किसने दे दी भैया, क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है अमृता देवी बिश्नोई। ठीक है, बिश्नोई कम्युनिटी की जो थी अमृता देवी। चलिए अगला जवाब है हमारा, जवाब नहीं, पहले तो सवाल देख लो। Hormone that causes wilting of leaf, wilting of leaf का मतलब क्या होता है, क्या होता है? अरे रिमूवल ऑफ लीव्स कह लो आप, ठीक है, जो पतझड़ जो हो रहा है आपका, जो पत्ते जो झड़ रहे हैं, जो गिर रहे हैं, उसे विल्टिंग ऑफ लीफ कहते हैं। तो कौन सा हार्मोन है? ऑक्सिन है, जिब्रेलिन है, एब्सिसिक एसिड है, साइट-, साइटोकिनिन है, कौन हेल्प कर रहा है इसमें? तो इसमें कौन हेल्प कर रहा है जरा देखिए। एब्सिसिक एसिड जो है हमारे भाई साहब is a plant hormone that is responsible for wilting of leaves. तो क्या है एब्सिसिक एसिड? बट ये जो हार्मोन है थोड़ा इनके बारे में हम देख लें, जो प्लांट हार्मोन है, ठीक है, प्लांट हार्मोन क्या है? ऑक्सिन की अगर हम बात करें तो cell growth, cell elongation, promoting growth in terminal bud, fruit, fruit formation. तो सेल ग्रोथ और एलोंगेशन यानी कि प्लांट की लंबाई बढ़ा रहा है, बेसिकली हेल्प कर रहा है उसमें। साइटोकिनिन ये सेल ग्रोथ, सेल डिवीजन में हेल्प कर रहा है, खासतौर से सेल जब डिवाइड हो रहा है ना, सेल जो है वो डिवाइड करेंगे तभी तो ग्रोथ होगी। देखिए एक सेल से दो सेल, दो से चार, चार से आठ, तो ये साइटोकिनिन जो हार्मोन है ये वो कर रहा है हमारा काम। जिब्रेलिन जो हार्मोन है इसका क्या काम है? Break down of stored food, facilitate germination and sprouting. ये जर्मिनेशन में हेल्प कर रहा है कि जो, जो स्टोर्ड फूड है सीड का वो ब्रेक डाउन हो और वो सीड जो है वो जर्मिनेट हो, सीड जर्मिनेशन में हेल्प कर रहा है। और एब्सिसिक एसिड जो है, जो कि हमारा रिस्पॉन्सिबल है विल्टिंग के लिए, जो पतझड़ जो मौसम आता है ना तो उसमें पत्तियां झड़ जाती हैं बिल्कुल, तो एब्सिसिक एसिड हाई हो जाता है उनमें और उसकी वजह से वो पत्तियां वहां से पेड़ से नीचे गिर जाती हैं। Dormancy of embryo, dropping of ripened leaf and fruit, ठीक है। अब आपका जो, जो कोई फल है अगर पक गया तो वो पेड़ से नीचे गिर जाता, तो पका कौन रहा है उसे? एब्सिसिक एसिड, ठीक है। और इथाइलिन, जो कि एक सवाल आता है कि it is the only gaseous hormone present in the plant, ठीक है। तो गैसियस हार्मोन कौन है? इथाइलिन, जिसका काम यह है कि ripening of leaves and fruits, excess amount of ethylene cause dropping of leaf and fruit, ठीक है। यानी कि जो एब्सिसिक एसिड है उसी तरह का मिलता जुलता काम है, ये भी पकाने में हेल्प कर रहा है किसको? फ्रूट्स को। ये भी जो, जो लीव्स हैं उनको बहुत ज्यादा क्या कर रहा है, पका रहा है, क्या कि वो ड्रॉप हो जाए। अगर ये बहुत ज्यादा हो गया ना तो ये भी वही शो करेगा इफेक्ट जो एब्सिसिक एसिड हमारा कर रहा है, ठीक है। और एब्सिसिक एसिड क्या करता है? डोरमेंसी प्रोवाइड करता है, यानी कि सीड को डोरमेंट स्टेट में रखता है, यानी कि सीड जो है ना वो कहता है उसे कि भाई अभी जर्मिनेट मत करो, ऐसे ही सोते रहो, ठीक है। सीड डोरमेंसी अगर आपने पढ़ी हो तो उसे कौन प्रमोट करता है? एब्सिसिक एसिड प्रमोट करता है। बट उसे हटाता कौन है? कौन हटाता है? Gibberellin. Break down of seed stored facilitate germination, sprouting of leaf, ठीक है। जो स्प्रोट देखो लीफ स्प्राउट हो रही है, निकल रही है लीफ, कौन हेल्प कर रहा है? जिब्रेलिन हेल्प कर रहा है, ओके। तो इसका जो हमारा जवाब है, ये जवाब है हमारा एब्सिसिक एसिड, सही है ना, जो कि विल्टिंग करता है लीफ की। चलिए साहब अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है हमसे कि black rust of wheat, black rust of wheat एक बीमारी है, क्या है? एक डिजीज है। डिजीज है, कौन सी डिजीज है? फंगल डिजीज है, एक फंगस से होती है, caused by a species of genus. अब कौन सी फंगस से होती है? क्या वो म्यूकर से होती है, क्या वो राइजोपस से होती है, क्या वो एस्परगिलस से होती है, क्या वो पोक्सिनिया से होती है? ये चारों फंगस हैं, लेकिन किससे होती है? पोक्सिनिया से होती है। इसका पूरा पूरा क्या नाम है? पोक्सिनिया ग्रामिनिस ट्रिटिकाई, ट्रिटिकाई, तो पोक्सिनिया ग्रामिनिस ट्रिटिकाई ये इसका नाम है। और ये है इसका जवाब कि ब्लैक रस्ट ऑफ वीट जो है, जो बीमारी है, जो प्लांट के अंदर डिजीज होती है, जो कि एक फंगल डिजीज है, किससे होती है? पक्सीनिया से होती है। ठीक है, अब थोड़ा सा इसके बारे में हम देख लें क्या है। देखिए आप, black rust of wheat is caused by Puccinia graminis. ठीक है, Puccinia completes its life cycle in two host. देखिए अब ये चीज इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि पक्सीनिया की लाइफ साइकिल, यानी कि इसे अगर कोई डिजीज करनी है, डिजीज कोई क्यों कर रहा है, कैसे कर रहा है, भाई वो अपनी जिंदगी वहां पे बसर करता है। ठीक है, तो पूरी की पूरी हर किसी की लाइफ साइकिल होती है। जैसे हमारी लाइफ साइकिल है, हम पहले बच्चे हैं, फिर जवान होते हैं, एडल्ट होते हैं, फिर बूढ़े हो जाते हैं, फिर मरे जाते हैं। सही है, ये हमारी लाइफ साइकिल है सिंपल। तो पक्सीनिया की लाइफ साइकिल को दो होस्ट चाहिए, दो लोग चाहिए। ठीक है, अब वो दो लोग कौन है? एक तो वीट प्लांट चाहिए, ठीक है, गेहूं का, एक चाहिए बरबेरी प्लांट। तो ये सवाल इंपॉर्टेंट है कि जो दो होस्ट हैं वो कौन कौन से हैं? ब्लैक रस्ट ऑफ वीट में जो दो होस्ट होते हैं वो कौन से होते हैं? ठीक है, होस्ट मतलब क्या कि जिस पर अटैक हो रहा है, जिस पे वो, जिसके ऊपर रहकर अपना काम चला रही है वो कौन? पक्सीनिया, जो फंगस है जिसके ऊपर लगी है। तो दो प्लांट हैं जिस पे रहकर उसका काम होता है। ये दोनों प्लांट उसकी लाइफ साइकिल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इनमें से कोई भी एक चला जाएगा तो वो लाइफ साइकिल कंप्लीट नहीं कर पाएगी। ठीक है, तो wheat and barberry, the symptoms of black rust are seen in stem and sheath in the brownish spot. Brown spot आ जाते हैं लीफ में और स्टेम पर, ठीक है, प्लांट के। अब म्यूकर की अगर हम बात करें तो देखो ये तो हमें समझ में आ गया ब्लैक रस्ट का, दो होस्ट चाहिए, ये बात इंपॉर्टेंट है। ठीक है, दो होस्ट कौन से? Wheat and barberry. Mucor is a fungus that causes a group of infection called mucormycosis. तो म्यूकोरमाइकोसिस बहुत सारे इन्फेक्शंस हैं जिनका ग्रुप का नाम दे दिया है। तो म्यूकर जो एक फंगस है, इससे जो इन्फेक्शन होते हैं उसे हम म्यूकोरमाइकोसिस कहते हैं। Infection cause by Aspergillus called, अब जैसे यहाँ पे म्यूकोरमाइकोसिस है, एस्पर यहाँ पर क्या है, एस्परगिलोसिस, जो एस्परगिलस से होते हैं। ठीक है, अब राइजोपस कॉजेज फ्रूट रॉट, यानी जो, जो फल है वो पूरा सड़ जाता है। Fruits like strawberry and tomato, इन पे एक्ट करता है राइजोपस, ठीक है, खराब कर देता है, सड़ा देता है। तो ब्लैक रस्ट ऑफ वीट के बारे में आपको आई होप पता चल गया, वो ये हमारा जवाब। अब अगला सवाल हमारा क्या कह रहा है कि जो मेंडल साहब थे हमारे यहाँ, जेनेटिक्स की बात हो गई, सवाल आ गया जेनेटिक्स का। Used number of contrasting character of garden pea among themselves was, तो उन्होंने बहुत सारे कैरेक्टर लिए, बहुत सारे मतलब सात ही कैरेक्टर लिए टोटल गार्डन पी। उन्होंने पी प्लांट पे एक्सपेरिमेंट किया था अपना, ठीक है, ये देखने के लिए कि जो एफ वन जनरेशन है वो किस तरह की आ रही है, एफ टू जनरेशन किस तरह की आ रही है, यानी कि कितने प्लांट टॉल हैं, कितने, यानी कि फिनोटिपिक और जीनोटिपिक कैरेक्टर किस तरह से वेरिएशन आ रहा है उनमें, ठीक है, पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में किस तरह से जो ट्रेट्स हैं वो जा रहे हैं और वेरिएशन आ रहा है, ये जिसमें पूरी की पूरी जेनेटिक्स डिपेंड है। इसीलिए हम इन्हें मेंडल भाई साहब को क्या कहते हैं, फादर ऑफ जेनेटिक्स कहते हैं।
सही है। चलिए, तो कौन कौन क्या लिया था इन्होंने, किस तरह का जो कैरेक्टर था वो लिया था? क्या इन्होंने व्हाइट और वॉयलेट फ्लावर लिए थे, या व्हाइट और रेड लिए थे फ्लावर, रेड वॉयलेट लिए थे या येलो वॉयलेट लिए थे? नहीं, इन्होंने लिए थे व्हाइट एंड वॉयलेट फ्लावर्स, ठीक है। This is one of the character he took. <clears throat> चलिए, अब ये क्या है क्या नहीं है ये देखिए आप जरा। टोटल इन्होंने देखिए, क्योंकि इन्होंने ये सवाल पूछ लिया है तो जो सातों के सातों कैरेक्टर हैं वो हमें पता होने चाहिए कि इन्होंने क्या क्या लिया था, किस किस तरह से इन्होंने चीज देखी। इन्होंने देखो सीड को देखा, फ्लावर को देखा प्लांट के, पॉड को देखा, भाई मटर का जो पॉड होता है जिसमें दाने होते हैं, और स्टेम को देखा, ठीक है। अब इसमें उन्होंने क्या क्या देखा सीड में, कि सीड जो है वो राउंड है यानी कि गोल है या रिंकल्ड है, या ऐसा इस तरह का है ना, थोड़ा गोल नहीं है। तो इन्होंने सीड की फॉर्म क्या देखी कि वो राउंड है या रिंकल्ड है, सही है, ये इन्होंने देखा। सीड का जो कॉटिलेडन है यानी इसका जो कलर है वो कैसा है, येलो सीड है या फिर ग्रीन सीड है, उन्होंने ये चीज देखी। दूसरा कैरेक्टर, दो कैरेक्टर हो गए हमारे। तीसरा कैरेक्टर क्या देखा कि जो हमारा कलर है किसका, फ्लावर का, वो व्हाइट है या वॉयलेट है। हमारा जवाब वही तो है, व्हाइट एंड वॉयलेट। हमने जवाब दे दिया अपना वाला जो हमारा सवाल था उसके हिसाब से हमारा यहाँ पर आ गया कि व्हाइट और वॉयलेट देखा। वहां पे ऑप्शन थे व्हाइट देखा या रेड देखा, रेड देखा या वॉयलेट देखा, तो नहीं, उन्होंने व्हाइट और वॉयलेट देखा, यानी ये दो कैरेक्टर उन्होंने फ्लावर के नजर आए, दो फ्लावर के कलर के जो चेंज हो रहे थे कैरेक्टर, ठीक है, फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग जाने में। चलिए, अब इन्होंने जो पॉड देखा वो किस तरह का देखा, फुल देखा या फिर कंस्ट्रक्टेड देखा। ये देख रहे हैं आप, एक भरा हुआ पूरा आता है जिसमें मटर के दाने, एक होता है ऐसे पिचका हुआ सा, बिल्कुल मटर के दाने बिल्कुल अच्छे से नहीं होते, तो ये कहते हैं कंस्ट्रक्टेड, ठीक है। या फिर उन्होंने कलर देखा, भाई ग्रीन है पॉड का कलर या फिर येलो है पॉड का कलर, क्या ये ग्रीन है या येलो है, इन्होंने ये देखा। और क्या देखा, जो पॉड की जो लोकेशन है प्लांट पर वो कहाँ है, क्या वो एक्सियल लोकेशन है यानी कि बिल्कुल ऊपर की तरफ है प्लांट के, या फिर प्लांट के बीच में भी है यानी कि यहाँ पे भी है पॉड, ठीक है, एक्सियल है टर्मिनल है, ओके। इन्होंने ये चीजें देखी। और इन्होंने क्या देखा कि जो प्लांट है, जो स्टेम है प्लांट की, वो टॉल है यानी कि प्लांट की जो हाइट है वो ज्यादा है या फिर शॉर्ट है। शॉर्ट को हम कह लें ड्वार्फ, ठीक है, ये ड्वार्फ है या टॉल है, इन्होंने ये चीज है। ये जो सात देखो, एक दो तीन चार पांच छह सात, इन्होंने ये सात कैरेक्टर जो है वो ऑब्जर्व किए किसके, पी प्लांट के अंदर। पी प्लांट का क्या नाम है वो भी पता होना चाहिए, अगर उन्होंने गार्डन पी नहीं किया तो भैया इसका नाम है पाइजम और सेटाइवम। क्या नाम है, पाइजम सेटाइवम। ये भी पूछ लेता है कि कौन से प्लांट पे काम किया जेनेटिक, उसमें क्या कहते हैं, मेंडल ने कौन से प्लांट पे काम किया, मेंडल ने कितने कैरेक्टर लिए, कितने लिए, सात कैरेक्टर लिए। अगर इसके जवाब है तो इसमें हमारा क्या है, flower white and violet flower देखे इसने कलर, ठीक है। चलो अब आखिरी सवाल हमारा क्या कह रहा है कि water canal system, water canal system जो है इस फाउंड इन, किसमें मिलता है वाटर कैनाल सिस्टम, यानी कि कैनाल बनी हुई है वाटर की जिसके अंदर वाटर आएगा और चला जाएगा, आएगा पानी और चला जाएगा, तो वो किसमें होता है? सिंपल सी बात है, वो पोरीफेरा में होता है। अब पोरीफेरा क्या है, जब हम डाइवर्सिटी चैप्टर पढ़ेंगे, एनिमल डाइवर्सिटी, तब हमें पता चलेगा, लेकिन फिर भी आप थोड़ा सा देख लें कि फाइलम पोरीफेरा जो है वो इस तरह के ग्रुप का ग्रुप है, ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म का बिल्कुल प्राइमरी जो बिल्कुल बने बने थे ऑर्गेनिज्म, बहुत पुराने टाइप के।
फाइलम पोरीफेरा के जो मेंबर हैं also known as sponge, sponge होती है स्पंज, तो उन्हें हम स्पंज कहते हैं, ठीक है। हैव अ वाटर ट्रांसपोर्ट और कैनाल सिस्टम। तो पोरीफेरा है जिसके अंदर कैनाल सिस्टम पाई जाती है। ये क्या समंदर के अंदर रहते हैं, पानी के अंदर रहते हैं। अब ये खाना पीना अपना पानी से ही ले रहे हैं, तो पानी इनकी बॉडी में देखो आया, अंदर आया पानी इनकी बॉडी में। अब बॉडी में जब अंदर आया तो ये देखो यहाँ से आ रहा है, अंदर आ रहा है और यहाँ से बाहर निकल गया पूरा का पूरा। अब पानी जब आया तो उसके अंदर वो अपने मिनरल्स भी लेकर आया, यानी कि इनका खाना पीना भी लाया। तो पानी जब इनकी बॉडी में आ रहा है, यानी कौन से सिस्टम के थ्रू आ रहा है, देखना है आप, दिस इज कैनाल सिस्टम। ये देखो कैनाल बनी हुई है ना, दिस इज कैनाल सिस्टम, ठीक है। इस ये जो पूरी जो जगह है, खाली जगह, इसे हम कहते हैं स्पॉन्जोसील, ओके। अब ऐसे तो बहुत सारे वो हैं जो ये सेल्स हैं, कौन कौन से जो हेल्प कर रहे हैं, कोइनोडर्म, मेजन मेजनकाइमा, पिन, पिनेकोडर्म हो गए आपके, कोएनोसाइट हो गए, डर्मल ऑस्टिया, ऑस्कुलम। ऑस्कुलम क्या कहते हैं, ये जो ऊपर जो खुला हुआ है जहां से वाटर बाहर निकल रहा है, this is called osculum, okay. तो यहाँ पे पानी इसका अंदर आया बॉडी के अंदर और ये कैनाल के थ्रू और बाहर चला गया। क्या देता हुआ चला गया, इसे क्या लिया, जो ये जो सेल आपको नजर आ रहा है ना, इन्होंने क्या ले लिया पानी से, जो भी मिनरल्स थे जो इसकी ग्रोथ के लिए चाहिए, जो फूड है, वो इन्होंने पानी से कैप्चर कर लिया, ओके। तो हमारा जो क्या है जवाब यहाँ पे क्या है कि भैया जो कैनाल सिस्टम है किसमें पाया जाता है, वो पोरीफेरा में पाया जाता है, यानी कि जो स्पंज, स्पंज होती है ना, स्पंज की जो जो वो आपके इसके अंदर पाए जाते हैं ओशियन के अंदर, ठीक है। तो पोरीफेरा में कैनाल सिस्टम मिलता है हमें, ओके। चलिए साहब, इतने ही सवाल आए थे बस, थैंक यू सो मच। अब अगर आपको हमारा प्लेटफॉर्म ज्वाइन करना है, जो कि आपको करना है, हमें पता है क्योंकि आप इलेवन की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप यहां तक इस वीडियो को देखकर देखने आ चुके हैं तो आपको सिर्फ एक हजार एक सौ ग्यारह रुपए में पूरी की पूरी इलेवेंथ क्लास का पूरा जो क्रैश कोर्स है, जिसमें हम पूरा का पूरा आपका सिलेबस कंप्लीट करेंगे, बहुत अच्छे से आपको डिटेल में एक एक चीज समझाएंगे, जैसे कि मैंने आपको यहाँ कोशिश करी थोड़ा सा समझाने की, बट इतना डिटेल में नहीं जा पाया क्योंकि हमें पता है कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। तो हमारा क्या है कि एएमयू का, Aligarh Muslim University का जो इलेवेंथ क्लास का है, जो साइंस है, और एएमयू का है हमारा बीएचयू है, जेएमआई है, इसका जो हमारा पूरा जो कोर्स है वो एक हजार एक सौ ग्यारह में। अगर आपको एएमयू की तैयारी करनी है, बीएचयू की तैयारी करनी है, जेएमआई की तैयारी करनी है, तो आप एक हजार एक सौ ग्यारह रुपए में कौन सी क्लास की, इलेवेंथ क्लास की हमारा कोर्स जो है वो बाय कर सकते हैं। लेकिन इस अफोर्डेबल फीस में भी अगर आपको लग रहा है कि भाई ये ज्यादा है, तो आप अगर मेरा कूपन कोड इस्तेमाल करेंगे, that is Anas Alig, A N A S A L I G, तो आपको दस परसेंट का इसमें भी ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। यानी कि इतने पैसे में भी आपके और कम पैसे हो जाएंगे अगर आप इस कोड को यूज करेंगे ड्यूरिंग रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो हम सिक्स क्लास की तैयारी सिर्फ छह सौ छियासठ रुपए में, नाइन्थ क्लास की नौ सौ निन्यानवे रुपए में और इलेवेंथ क्लास की एक हजार एक सौ ग्यारह रुपए में करा रहे हैं। अगर आपका कोई भाई बंधु है जिसे भी तैयारी करनी है, जो भी चाहता है एएमयू में, बीएचयू में, जेएमआई में एडमिशन लेना, तो वो जो है हमारा Digi Classes प्लेटफॉर्म जो कि प्ले स्टोर पर हमारा मौजूद है, आप उसे डाउनलोड करिए। वहां पे हमारे अ, क्या कहते हैं जो डेमो लेक्चर्स हैं वो पड़े हुए हैं, आप देखिए कि कौन सा टीचर किस तरह से पढ़ा रहा है, किसका स्टाइल आपको समझ में आ रहा है। अगर आपको लगता है कि आप हमारे प्लेटफॉर्म से कुछ सीख सकते हैं और अपनी रैंक हासिल कर सकते हैं अच्छी इन एग्जाम्स में, जो एंट्रेंस एग्जाम है, तो आप बिल्कुल हमारा प्लेटफॉर्म ज्वाइन करिए और Digi Classes जो है।
आप अगर टॉप करते हैं एग्जाम में, आपकी अगर बहुत अच्छी रैंक आती है, तो आपकी जो एडमिशन की फीस है वो भी Digi Classes देगा। तो सोचिए अगर आप फाइनेंशियली कहीं ना कहीं लैक कर रहे हैं तो आप टेंशन मत लीजिए, आप सिर्फ पढ़ाई करिए, अच्छे से अच्छा जो एग्जाम है उसमें रैंक लेकर आइए अच्छे से अच्छी, और फिर सब कुछ हम पे छोड़ दीजिए, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेनी है, सिर्फ पढ़ाई करनी है। हमारा मकसद है कि आप जो है अपना सिलेक्शन कराएं और पढ़ाई करें, ठीक है, आगे बढ़ें, इस देश के लिए कुछ करें, अपने माँ बाप के लिए कुछ करें, ठीक है। चलिए आज की कहानी हमारी यहीं समाप्त होती है। Thank you very much.